हेलो बच्चों, welcome back. So last lecture के अंदर हम लोगों ने CIRCULAR MOTION को स्टडी किया था। एंगुलर डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, एंगुलर वेलोसिटी, एंगुलर एक्सीलरेशन, और साथ ही साथ हम लोगों ने इस चीज को ढूंढा था किसकी मदद से, वेक्टर एंड कैलकुलस की मदद से, कि CIRCULAR MOTION में एक्सीलरेशन की डायरेक्शन कहां कहां होती है और यहां पर आपकी वेलोसिटी की डायरेक्शन कहां होगी और आप पोजीशन वेक्टर को किस तरह से वहां पर रिप्रेजेंट करोगे। बेसिकली हम लोगों ने एक फ्रेम ऑफ रेफरेंस के अंदर CIRCULAR MOTION को स्टडी किया जो कि एक रेस्ट फ्रेम था, यानी कि आप चीजों को इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस से ऑब्जर्व कर रहे थे। आज के लेक्चर में हम लोग CIRCULAR MOTION के dynamics को समझेंगे कि आप यहां पर एक्सीलरेशन जिस डायरेक्शन में लग रहा है तो वहां पर आपका फोर्स भी होगा, तो उस डायरेक्शन में फोर्स किस तरह से बिहेव करता है और फोर्स किस तरह से एक्ट करता है कि बॉडी आपकी सर्कुलर पाथ पे ट्रेवल करे। और साथ ही साथ हम लोग अपने आप को नॉन इनर्शियल फ्रेम के अंदर लेकर जाएंगे और वहां पर हम लोग नई चीज ढूंढने वाले हैं, डिस्कवर करने वाले हैं, जो कि होगा आपका centrifugal force. तो यहां पर आपको अगेन चीजों को याद नहीं करना है, नेचर में हम इन चीजों को ऑब्जर्व करेंगे, मैथमेटिकली कम्युनिकेट करेंगे, जवाब खुद ब खुद हम तक चलकर आएगा। ठीक है, तो dynamics को ऑब्जर्व करते हैं और वहां पर स्टार्ट करने से पहले हम लोगों ने लास्ट लेक्चर में जो देखा था उस चीज को एक बार ऑब्जर्व करें कि हमने यहां पर क्या ढूंढ के निकाला था। CIRCULAR MOTION के अंदर एक्सीलरेशन वेक्टर, जो कि आपका इंस्टेंटेनियस एक्सीलरेशन की मैं बात कर रहा हूं, वो आपका minus omega square R, R cap यानी कि रेडियल डायरेक्शन। इन शॉर्ट कि अगर आपका एक सर्कुलर पाथ है तो रेडियल डायरेक्शन है, जो भी रेडियस है आपका, मौजूदा जो भी रेडियस है आपका, जिस पॉइंट पर आप हो, मान लो आप इस पॉइंट पे हो तो आर कैप आउटवर्ड साइड मतलब टुवर्ड्स द सर्कमफ्रेंस जो जहां पर रेडियस जा रहा है वो वाली डायरेक्शन है, और उसी के परपेंडिकुलर आपका ये टेंजेंशियल वेक्टर है, यानी कि इस तरफ मिलेगा आपको आर कैप और इस तरफ मिलेगा आपको आर टी कैप। तो यहां पर माइनस ओमेगा स्क्वायर आर यानी कि मैग्नीट्यूड ले तो ओमेगा स्क्वायर आर मैग्नीट्यूड है आपके टुवर्ड्स द, uh, रेडियस वाले साइड पे। क्यों? क्योंकि यहां पर नेगेटिव साइन मिला है मुझे, तो अगर आर कैप बाहर की तरफ है तो माइनस आर कैप जो होगा वो टुवर्ड्स द सेंटर होगा। अब मान लो ये रेडियस ये वाला है, मौजूदा रेडियस मेरा ये है, तो माइनस आर कैप यहां है और आर टी कैप यहां पर है, और माइनस आर टी कैप कहां है, वो उसके ऑपोजिट साइड में है। एज सिंपल एज दैट। तो यहां पर ये यूनिट वेक्टर्स हैं जो डायरेक्शन बताने में मुझे मदद कर रही हैं, और उसके आगे लगा कोफिशिएंट या फिर कोई स्केलर नंबर, वो मुझे मैग्नीट्यूड बताने का काम कर रहा है। और यहां से हमें पता चला कि टुवर्ड्स द सेंटर जो मेरा एक्सीलरेशन है वो ओमेगा स्क्वायर आर के बराबर है। ठीक है, टुवर्ड्स द सेंटर बोला मैंने तो माइनस नहीं लगाया मैंने, क्योंकि ऑलरेडी मैंने towards the centre direction define कर दिया है, एज सिंपल एज दैट। या फिर मैं उसको अगर वेलोसिटी के फॉर्म में लिखूं, इंस्टेंट वेलोसिटी के फॉर्म में लिखूं, तो वो है वी स्क्वायर बाई आर। अब मैं जाता हूं टेंजेंशियल डायरेक्शन में, तो टेंजेंशियल डायरेक्शन में मेरा एक्सीलरेशन आया था आर अल्फा, और यहां पर भी वही मैंने आर अल्फा रखा, या फिर आप इसको simply A tangential A T आप लिख सकते हो। अब यहां पर बात आ गई कि आपको एक्सीलरेशन पता है, एक्सीलरेशन की डायरेक्शन पता है, तो हम स्विच करते हैं अपने आप को वापस से न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन के चैप्टर के अंदर, और वहां पर जो ज्ञान लिया था जरा उस ज्ञान के जरिए इस परिस्थिति से हम लोग अगर बात करें तो हमें समझ आएगा जिस दिशा में एक्सीलरेशन होता है उसी दिशा में आपका फोर्स लगता है। यस और नो? न्यूटन का दूसरा सिद्धांत हमें क्या बता रहा है? जिस दिशा में आपका फोर्स होगा एक्सीलरेशन भी उसी दिशा में होगा। तो इसका मतलब यह है कि अगर मैं इस एक्सीलरेशन के साथ मास को मल्टीप्लाई कर दूं तो यहां पर भी m मल्टीप्लाई हो जाएगा और यहां पर भी m मल्टीप्लाई हो जाएगा। ये वो फोर्स है जो इस वक्त टेंजेंशियल डायरेक्शन में लग रहा है और ये वो फोर्स है जो इस वक्त टुवर्ड्स द सेंटर वाली डायरेक्शन में लग रहा है। थोड़ा टेढ़ा बन गया एकदम रेडियस वाली लाइन पे, टुवर्ड्स द सेंटर वाली डायरेक्शन में लग रहा है। तो मेरा नेट फोर्स कुछ इस डायरेक्शन में होगा। सिंपल, अगर आपका एक फोर्स इधर है, एक फोर्स इधर है, तो आपका रिजल्टेंट फोर्स इस डायरेक्शन में होगा। एज सिंपल एज दैट। तो यहां पर अब मैं नेट फोर्स भी निकालने के लायक बन गया हूं। क्यों? क्योंकि जिस दिशा में एक्सीलरेशन है फोर्स भी उसी दिशा में होता है। और अब इसका उल्टा भी हम बोल सकते हैं, रिवर्स भी, कि जिस दिशा में फोर्स होता है उसी दिशा में एक्सीलरेशन होती है। तो अब अगर हम dynamics को समझने की कोशिश करें तो इसका मतलब अगर कोई बॉडी सर्कुलर पाथ पे जा रही है तो टुवर्ड्स द सेंटर उसके पास फोर्स होना चाहिए। अगर वो नहीं होगा तो इस दिशा में एक्सीलरेशन नहीं होगा, और अगर यहां एक्सीलरेशन नहीं होगा तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब यह हुआ कि ये बॉडी सर्कुलर पाथ पे नहीं जाएगी, ये कोई और पाथ, अ, ट्रेवल करेगी। जैसा उस पे फोर्स वैसा उसका एक्सीलरेशन, वैसा उसका path. As simple as that. क्योंकि आपकी वेलोसिटी और पोजीशन आपके एक्सीलरेशन के साथ डायरेक्टली कनेक्टेड है, क्योंकि एक्सीलरेशन से मिलेगा वेलोसिटी, वेलोसिटी से मिलेगी आपकी करंट पोजीशन। तो ये हुआ आपका dynamics of circular motion. और अब इस चीज को हम लोग रियल लाइफ में फील करेंगे और इस चीज को समझेंगे। तो वो चीज क्या है, हम पहली कंडीशन लेते हैं बहुत सिंपल सी, कि मैंने एक पत्थर को धागे में बांध रखा है और उसको मैं यहां पर हॉरिजॉन्टली घुमा रहा हूं, ठीक है, हॉरिजॉन्टली घुमा रहा हूं। तो अगर मैं इस सिचुएशन को देखूं, ठीक है, इस सिचुएशन को देखूं तो मैं यहां पर क्या देख पा रहा हूं, यहां पर अब आपका सारा ज्ञान न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन से उठाना है, ठीक है। ये वो रोप है जिसमें मैंने पत्थर बांध रखा है, चलो बॉल बांध दी मैंने, सर्कुलर बना दिया। तो अब ये घूम रहा है, ये हॉरिजॉन्टल सर्कल में घूम रहा है, ठीक है, हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल सर्कल मतलब ऐसे ऐसे घूम रहा है, ठीक है। एक हो जाएगा वर्टिकल जो ऐसे घूम रहा है, ये हो गया आपका हॉरिजॉन्टल, ठीक है, हॉरिजॉन्टल सर्कल में घूम रहा है। तो यहां पर अब अगर मैं इस बॉल का फ्री बॉडी डायग्राम बनाऊं जिसमें मैं सिर्फ ये देखूंगा कि इस पर कौन-कौन से फोर्स लग रहे हैं, तो मुझे क्या देखने को मिलेगा, मुझे ये देखने को मिलेगा कि नीचे की तरफ ये रोप है, ये बॉल है नीचे की तरफ, ठीक है, नीचे की तरफ इसका एमजी लग रहा है और इस डायरेक्शन में आपका टेंशन फोर्स लग रहा है, एज सिंपल एज दैट, ठीक है। और आप यहां पर केस नंबर वन हम ये लेते हैं कि मैं इसको कांस्टेंट वेलोसिटी से, सॉरी कांस्टेंट स्पीड से, वेलोसिटी नहीं बोल सकता हूं। क्यों नहीं बोल सकता हूं मैं वेलोसिटी? क्योंकि वेलोसिटी हमेशा अपनी डायरेक्शन, यहां पर ये जो बॉल है इसकी एक वेलोसिटी नहीं है, हर पॉइंट पे इसका डायरेक्शन चेंज होगा तो वेलोसिटी चेंज होगी। तो कंडीशन क्या हुई कि मैं कांस्टेंट स्पीड से उसको घुमा रहा हूं, ठीक है। तो उस वक्त जो मैंने फोर्सेस देखे वो ये रहे, और टी और एमजी यहां पर 90 डिग्री बना रहे हैं। क्यों? क्योंकि टेंशन इस डायरेक्शन में है, यहां से मैंने पकड़ा है और इसको गोल गोल घुमा रहा हूं, वेरस एमजी जो है नीचे की तरफ है, तो ये एक दूसरे का 90 डिग्री डायरेक्शन, 90 डिग्री पर ये दोनों फोर्सेस हैं।
तो अब हम इसकी dynamics को देखते हैं कि सर्कुलर पाथ जो है वो हॉरिजॉन्टल है, इसका रेडियस जो है वो इस रोप की लेंथ के बराबर है, ठीक है, रेडियस जो है वो रोप की लेंथ के बराबर हो गया। तो अब टेंजेंशियल डायरेक्शन में, अब इस सर्कुलर पाथ पे, इस सर्कुलर पाथ पे आपको इमेजिन करना है, तो मैं वो सर्कुलर पाथ आपको दिखाता हूं, ठीक है। तो मान लो कि ये आपका जो पार्ट है ये वो सर्कुलर पाथ है जिसपे आपका रबड़ घूम रहा है, ठीक है। तो आपका यहां पर एमजी जो है, एमजी तो आपका नीचे की तरफ है, मान लो यहां पर बॉल है तो एमजी की डायरेक्शन आपकी नीचे की तरफ हो गई, ठीक है। टेंशन की डायरेक्शन आपकी इस तरह से हो जाएगी अंदर की तरफ, ठीक है, टुवर्ड्स द सेंटर हो गई आपकी डायरेक्शन। और जो टेंजेंशियल डायरेक्शन होगी वो कौन सी होगी आपकी, वो होगी, अब आप, अब मैं इस चीज को टिल्ट करूंगा तो ये आपका टेंजेंशियल डायरेक्शन और ये आपका एमजी, ठीक है, और सॉरी ये आपका रेडियल डायरेक्शन, ये आपका एमजी का डायरेक्शन और ये बन जाएगा आपका टेंजेंशियल डायरेक्शन, ठीक है। उम्मीद करता हूं आपको नजर आ रहा होगा, ठीक है। अब देखो, अब देखो, ठीक है, तो ये हो गया आपका रेडियल डायरेक्शन, ये हो गया टेंजेंशियल डायरेक्शन और ये आ गया आपका एमजी। तो ये कुछ इस तरीके से अब आपको नजर आ रहा होगा, ठीक है। सो अब देखो टेंजेंशियल डायरेक्शन में कोई फोर्स है नहीं है, आप क्यों, और तो और हमने ऑलरेडी यहां पे डिफाइन कर रखा है कि हम यहां पर कांस्टेंट स्पीड से, कांस्टेंट स्पीड से रोटेट कर रहे हैं, तो टेंजेंशियल डायरेक्शन में कोई एक्सीलरेशन है ही नहीं, क्योंकि अगर होता तो स्पीड आपकी चेंज हो जाती। तो टेंजेंशियल डायरेक्शन में कोई फोर्स नहीं है। तो यहां पर एंगुलर एक्सीलरेशन अल्फा क्या हो गया, जीरो। खुद ब खुद हमें, अ, डेटा देखो अब नेचर प्रोवाइड करेगा, ठीक है। तो इस डायरेक्शन पे जो लगने वाला फोर्स है वो वहां पर एग्जिस्ट नहीं करता है, क्योंकि टेंजेंशियल एक्सीलरेशन यहां पर है ही नहीं। तो फोर्स आपका टेंजेंशियल डायरेक्शन में क्या हो गया, जीरो हो गया। अब देखा जाए रेडियल डायरेक्शन में, अब ये पत्थर यहां है, मान लो यहां पहुंच गया तो रोप इस तरह होगी, तो टेंशन की डायरेक्शन देखो टुवर्ड्स द सेंटर होगी। इस पॉइंट पे पहुंच गया तो रोप ऐसी हो जाएगी, टेंशन की डायरेक्शन यहां। अगर ये बॉल यहां पहुंच जाएगी तो रोप आप कैसे होगा, टेंशन की डायरेक्शन यहां। बॉल यहां पहुंच गई तो रोप ऐसे होगा, टेंशन की डायरेक्शन यहां। तो अब आप क्लियरली ऑब्जर्व कर सकते हो कि टेंशन किसी भी पॉइंट पर सर्कुलर पाथ में होगा, हमेशा टुवर्ड्स द सेंटर होगा। तो टुवर्ड्स द सेंटर जो आपका नेट फोर्स है, एमजी तो हमेशा ही नीचे की तरफ है, देखो हर पॉइंट पे एमजी आपका नीचे की तरफ है, ठीक है। तो टुवर्ड्स द सेंटर जो आपका फोर्स है वो इकलौता टेंशन है। तो इस सिनेरियो के अंदर net force towards the centre, Newton's laws of motion use करेंगे भाई, net force is equal to mass times acceleration, काम खत्म। Net force is equal to mass times acceleration, उसी डायरेक्शन का फोर्स और उसी डायरेक्शन का एक्सीलरेशन होना चाहिए। तो जिस डायरेक्शन में मेरा टेंशन है उस डायरेक्शन में फोर्स कितना है, मतलब फोर्स है मेरा टेंशन, तो यहां पर मास टाइम्स एक्सीलरेशन, और एक्सीलरेशन आपका उस डायरेक्शन में कितना है, ये माइनस लगाया है लेकिन यहां आर कैप है तो ये बाहर की डायरेक्शन, माइनस लगा दिया तो अंदर की डायरेक्शन, तो मैग्नीट्यूड लूंगा तो अंदर की तरफ कितना होगा, ओमेगा स्क्वायर आर। क्या है आपके पास, ओमेगा स्क्वायर आर। और अगर वी के फॉर्म में लिखना है तो T is equal to M V square by R. तो ये देखो यहां पर हम लोग इसको एक नए फॉर्मूले की तरह ट्रीट करने लगते हैं, पर ये न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन है और कुछ नहीं।
This is your net force, this is your net force equals mass times acceleration, this is your net force, this is mass times acceleration. हमने ये थोड़ी ढूंढा है, कोई नया फॉर्मूला थोड़ी ईजाद किया है। हमने ये पाया CIRCULAR MOTION के अंदर जब उसके मोशन को ऑब्जर्व कर रहे थे कि इसका acceleration towards the centre omega square R के बराबर है या फिर वी स्क्वायर बाई आर के बराबर है, दोनों सेम ही है, वी और ओमेगा में रिलेशन होता है, तो ओमेगा की जगह V square by, uh, omega square है, तो यहां पर V square by R square लिखेंगे तो वी स्क्वायर बाई आर आ जाएगा। तो कुछ नया नहीं ढूंढा है, और इसको बस फील करो, net force equals mass times acceleration, काम खत्म। तो ये क्या है, इसको हमने बस एक नाम दे दिया centripetal force, और क्या किया है, तो ये कोई नई चीज नहीं बन जाती है। न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन में जो हमने सीखा है एग्जैक्टली वही चीज है ये। तो देखो यहां पर आ गया आपका, इस तरह से आपको इन चीजों को ऑब्जर्व करना है, और यहां पर हम इन चीजों को ऑलरेडी सीख चुके हैं न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन के अंदर। हमारा जो मेन काम था वो ये था कि इसका एक्सीलरेशन कितना होगा, ताकि अब मैं बता सकूं कि जो भी नेट फोर्स है उस तरफ, वो नेट फोर्स मेरा किसके बराबर होगा, वो नेट फोर्स मेरा इक्वल होगा, आ, क्या कहते हैं आपके, आ, मास टाइम्स एक्सीलरेशन के बराबर। और यहां एक्सीलरेशन है omega square R, omega angular velocity है, या फिर वो, आ, आप बोल सकते हो M V square by R velocity, जो ये वी है आपका टेंजेंशियल वेलोसिटी है, वो भी उसी पॉइंट पर, यानी कि इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी, काम खत्म। ठीक है, तो देखो कितना सिंपल सा है यहां पर। तो इस तरह से हमने पहली परिस्थिति को समझा और ये आपका dynamics of circular motion का पहला पार्ट हुआ। ठीक है, अब देखते हैं हम लोग यहां पर अगले पार्ट को देखते हैं, और वो ये है कि हम यहां पर, आ, टेंजेंशियल फोर्स भी देते हैं, टेंजेंशियल फोर्स भी देते हैं। हमने क्या किया, अब रोप ना लेके एक सॉलिड रॉड ले ली और अभी हॉरिजॉन्टली ही चलाएंगे। ठीक है, और यहां पर हमने एक छोटा सा वो रॉकेट सा लगा दिया, ठीक है, रॉकेट सा लगा दिया जो कि थ्रस्ट प्रोड्यूस कर रहा है। ठीक है, जिस थ्रस्ट की वजह से इस पे, ठीक है, इस पर आप खुद ही सोचो, मान लो ये वो रॉकेट है और यहां पर मैंने सॉलिड रॉड के साथ इसको कनेक्ट कर दिया इस तरह से, तो अब यहां पर थ्रस्ट प्रोड्यूस होगा और उस थ्रस्ट की वजह से, और ये क्योंकि ये इसके साथ कनेक्टेड है टाइटली, तो जब ये सर्कुलर पाथ पे जाएगा तो थ्रस्ट हमेशा, थ्रस्ट की जो डायरेक्शन होगी वो कहां होगी, टेंजेंशियल डायरेक्शन में होगी। जो फोर्स आएगा, ये तो एक्शन हो गया, रिएक्शन फोर्स इस पे कहां होगा, टेंजेंशियल डायरेक्शन में होगा। और वो फोर्स यहां पर हम एक, एक वैल्यू ले लेते हैं, लेट से टेन न्यूटन का होगा। ठीक है, लेट से टेन न्यूटन का होगा, या फिर मैं इसको आप लिख सकते हो एफ टेंजेंशियल होगा। ये हो गया आपके पास टेंजेंशियल फोर्स। तो मैंने यहां पर एफ टी, अब बोर्ड पे दिखा रहा हूं तो आपको लग सकता है ये ऊपर जा रहा है, लेकिन ये ऊपर नहीं जा रहा है, ये सर्कुलर पाथ है, ये नीचे की डायरेक्शन है, ठीक है, ये इस डायरेक्शन का फोर्स है इस तरह से। ठीक है, ये आपका टेंजेंशियल डायरेक्शन का हो गया, किसी भी पॉइंट पे आओगे टेंजेंट वाली डायरेक्शन में ये फोर्स लाई करेगा। ठीक है, चलो तो अब देखो, तो भाई ये कौन सी डायरेक्शन में, टेंजेंशियल डायरेक्शन में। अब नीचे की तरफ क्या लग रहा है आपका, एमजी लग रहा है, और क्योंकि ये सर्कुलर पाथ पर है और इसके साथ जुड़ा हुआ है तो ये इसको अपनी तरफ खींच रहा है। ठीक है, ऑब्वियसली अगर ये इसके साथ जुड़ा नहीं होता तो ये जो फोर्स है सिंपली इसको सीधा लेके जाती, लेकिन क्योंकि इसके साथ जुड़ा हुआ है इसी वजह से तो ये मुड़ पा रहा है, क्योंकि इसके साथ डिस्कनेक्ट नहीं हो पा रहा है। That is why यहां पर एक फोर्स है जो इन दोनों के ग्रिप की वजह से आ रही है, जॉइंट की वजह से आ रही है, और वो फोर्स हो गया आपका रॉड है, आप यहाँ पर भी जब तनाव होता है, खिंचाव होता है, जरूरी नहीं वो रोप में ही हो, एक सॉलिड बॉडी में भी तो खिंचाव होता है, तो इस फोर्स को, खिंचाव वाले फोर्स को ही हम लोग टेंशन बोलते हैं। तो यहाँ पर आ गया आपका टेंशन। अब ये जो तीनों फोर्स हैं ये तीनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर हैं, यानी कि ये वाला फोर्स mg के परपेंडिकुलर है, टेंशन mg के परपेंडिकुलर है और ये इसके परपेंडिकुलर है, ठीक है, जिसको आप अपनी फिंगर से इस तरह से कर सकते हो, थंब ऊपर की तरफ, एक फिंगर आगे, और ये वाली जो फिंगर है अपनी तरफ पॉइंट कर लो ऐसे 90 डिग्री, 90 डिग्री, और इन दोनों के बीच में भी आपका देखो क्या बन रहा है, 90 डिग्री। तो ये हो गए तीनों direction, tangential direction, radial direction, मतलब ऐसे दिखाता हूं, ये हो गया आपका mg, ठीक है, वैसे राइट हैंड से दिखाता तो ज्यादा सही रहता है, चलो कोई बात नहीं, आप समझ जाओगे, mg टेंजेंशियल रेडियल, ठीक है, mg tangential force radial force। तो अब आप इस चीज से समझ जाओगे, ठीक है। चलो तो अब देखो, अब यहाँ पर मेरे पास टेंजेंशियल फोर्स भी है, टेंशन भी है, mg भी है। तो यहाँ पर वही बात आती है, जिस दिशा में आपका फोर्स है उस दिशा का मास इंटू एक्सीलरेशन, न्यूटन का दूसरा सिद्धांत, यही तो उन्होंने सिखाया था हमें नेचर से ऑब्जर्व करके। तो यहाँ पर टेंशन आपका बराबर हो जाएगा मास टाइम्स इसकी डायरेक्शन में जो एक्सीलरेशन है, इसका पाथ भी ऐसे ही होगा, सर्कुलर पाथ होगा, ठीक है, ये सेंटर तक लेकर आओ, ठीक है, यहाँ पर होगा। अब चाहे वो रॉकेट किसी भी पॉइंट पर आ जाए, टेंजेंशियल फोर्स यहाँ होगा, टेंशन यहाँ होगा, एमजी नीचे होगा, ठीक है। रॉकेट यहाँ आ गया है मान लो आपका, ठीक है, टेंजेंशियल फोर्स टेंजेंट, अ, वाली डायरेक्शन में, टेंशन यहाँ पर, एमजी आपका नीचे की तरफ होगा। तो टेंशन हमेशा, क्योंकि रॉड आपकी इस तरह से कनेक्टेड रहेगी, तो टेंशन हमेशा कहाँ है, टुवर्ड्स द सेंटर है। तो टुवर्ड्स द सेंटर फोर्स क्या है, ओमेगा, एक्सीलरेशन क्या है, ओमेगा स्क्वायर आर या फिर M V square by R. तो ये आ गया आपका टेंशन, नेट फोर्स आ गया। अब रेडियल डायरेक्शन में अगर मैं देखूं, सॉरी टेंजेंशियल डायरेक्शन में अगर मैं देखूं तो क्या आता है मेरे पास, नेट फोर्स क्या है, एफ टी, एक कांस्टेंट फोर्स है, तो नेट फोर्स क्या है, एफ टी, जो कि किसके बराबर होगा, एम आर अल्फा के बराबर होगा। काम खत्म। अब यहाँ पर ये चीजें खत्म नहीं हुई हैं, अभी यहाँ पर आपको इस परिस्थिति से थोड़ी और बात करनी है और यही आपको और ज्यादा क्लैरिफिकेशन देगी। और वो क्या है, क्योंकि मेरे पास, देखो हमारा काम एक फॉर्मूला ईजाद करना नहीं है, उन परिस्थितियों से बात करना हमारी असली एजुकेशन होगी और सही पढ़ाई होगी। तो अब हम यहाँ पर इस परिस्थिति से बात करते हैं और उस चीज को समझते हैं, क्योंकि हम देखो साइंस टफ नहीं है, हमको सिर्फ ज्यादा से ज्यादा जितनी आप बात कर सकते हो ना, जितना ज्ञान उससे ले सकते हो लेने की कोशिश करो। देखो समझाने पर तो हम समझ ही जाएँगे, लेकिन बात करने पर हम उस चीज को अपनी सोल के अंदर, आ, आ, बसा लेंगे और जिंदगी में कभी नहीं भूलेंगे। तो अब सोचो, सोचो नहीं देखो कि यार अगर टेंजेंशियल डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है, इसका मतलब टेंजेंशियल डायरेक्शन में जो आपकी स्पीड है वो चेंज होगी। एग्जैक्टली वो चेंज होगी, और क्योंकि वो चेंज होगी तो आपका यहाँ पर आपकी वेलोसिटी अगर चेंज होगी, क्योंकि सॉरी स्पीड चेंज होगी, माफ करना सर्कुलर पाथ है, स्पीड बोलना होगा, स्पीड चेंज होगी, तो इट मींस किसी भी पॉइंट पर जब आप, अ, point number one, point number two, point number three, तो यहाँ पर we one लिखता हूँ, यहाँ पर we to लिखता हूँ, यहाँ पर we three लिखता हूँ। वी मतलब वेलोसिटी, क्यों बोला मैंने वेलोसिटी, इंस्टेंट वेलोसिटी। आपकी पूरे पाथ पे तो स्पीड है, लेकिन एक पर्टिकुलर पॉइंट पे तो आप वेलोसिटी बोल सकते हो, तो that is your instant velocity. तो क्लियरली V1 is less than V2 is less than V3। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि टाइम के साथ आपकी इंस्टेंट वेलोसिटी, अ, चे-, अ, चेंज तो हो रही है भाई, देखो डायरेक्शन बदल रहा है, वेलोसिटी चेंज हो रही है, तो यहां पर टाइम के साथ वेलोसिटी सिर्फ डायरेक्शन ही नहीं बदल रही है, साथ ही साथ मैं वेलोसिटी लिखने की बजाय मैग्नीट्यूड लिखता हूं, ज्यादा बेटर रहेगा मैग्नीट्यूड, ठीक है। टाइम के साथ वेलोसिटी अपनी डायरेक्शन बदल रही है, क्यों? क्योंकि टेंशन फोर्स उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, लेकिन साथ ही साथ उसका मैग्नीट्यूड भी चेंज हो रहा है। It means कि आपका जो ये टेंशन फोर्स है वो यहां पर कांस्टेंट नहीं है। ये जानकारी मैथमेटिकली देखो बात करके हमें पता चल रही है, क्योंकि ये वेलोसिटी जो है यहां पर जो v है या फिर एंगुलर वेलोसिटी है, इनकी वैल्यू चेंज हो रही है, it's keep on increasing, ये बढ़ रहा है और ये बढ़ रहा है तो इसका मतलब टेंशन भी आपका यहां पर चेंज हो रहा है, ठीक है। टेंशन यहां पर वेरी कर रहा है, टेंशन यहां कांस्टेंट नहीं है। और इस चीज को जब हम समझ जाते हैं तो हमसे अगर कोई पूछे कि भाई बताओ इस परिस्थिति में टेंशन क्या होगा, हम तो एक फॉर्मूला रख देते हैं M V square by R. लेकिन अगर इस पे हमें इंजीनियरिंग करना हो, कुछ बनाना हो, हमारी दुनिया में मोशन मोस्टली दो ही प्रकार के हैं, या तो वो लीनियर जाएगा या फिर वो रोटेट करेगा, और इन्हीं दोनों को मिला के आपका एक कर्वीलिनियर मोशन बन जाता है। तो अब जब हमें मोशन को स्टडी करना है, इंजीनियरिंग में कोई मैकेनिकल डिवाइस बनाना है जिसमें रोटेशन और मोशन इंक्लूडेड है, तो वहां पर ऐसी चीजें हमारे लिए कितनी हेल्पफुल होंगी। से फॉर एग्जाम्पल मैं जानता हूं कि यार ये जो बॉडी है, मान लो ये जो इसका कैप है, ये, ये एक लिमिट तक मैं इसको रोक सकता हूं, लेकिन उसके बाद तो ये ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो अब सोचो कि यहां पर ये एक जॉइंट की तरह है और मैं इसको गोल गोल घुमा रहा हूं, हेलीकॉप्टर के ब्लेड्स घूमते हैं और उनके बीच में जॉइंट होता है। अगर इसकी वेलोसिटी जरूरत से ज्यादा बढ़ जाएगी तो यहां पर जो टेंशन फोर्स है उसकी एक लिमिट आएगी और उसके बाद ये ब्रेक हो जाएगा, यहां पर ये ब्रेक हो जाएगा। और ये छोटी सी जानकारी हमको इंजीनियरिंग के टाइम पर मशीन डिजाइन के अंदर बहुत हेल्प करती है। वहां पर तो हम लोगों को फॉर्मूला बुक ले जाने का, आ, को अलाउ किया जाता है कि आप देख के कर लो कि आपको कौन से फॉर्मूले की नीड पड़ेगी, बट हम क्योंकि हमें फॉर्मूला याद कर करके पढ़ने की आदत होती है तो हम उस फॉर्मूला बुक से भी कनेक्ट नहीं कर पाते, क्योंकि हमें पता ही नहीं होता है कि किस परिस्थिति में क्या लगाएं, किस चीज को यूज करें। तो हमको वो समझ होनी चाहिए, वो फील होना चाहिए। मशीन डिजाइन करना है तो मुझे पता होना चाहिए कि भाई इसको कितना आरपीएम दूं, रोटेशंस पर मिनट दूं, कि इसमें इतना ही टेंशन बने जो इसकी लिमिट के अंदर हो। This is your machine design, as simple as that. आप एक क्रेन बना रहे हो तो उसको कितनी मोटाई दूं कि वो इतना टेंशन बियर कर सके जब वो कोई लोड उठा रहा है, तो that is your machine design. हम इंजीनियरिंग में अपने बाल नोचना स्टार्ट कर देते हैं और ऐसे सब्जेक्ट्स को हम लोग पता है क्या बोलते हैं, डीएसपी एग्जाम्स बोलते हैं। अब हर जगह जगह अलग-अलग नाम होते हैं, बट मेरे टाइम पर उसको डीएसपी बोला जाता था, डिग्री स्टॉपिंग पेपर, कि भाई ये पेपर नहीं क्लियर होगा, ये डिग्री रोक देगा। इस तरह का खौफ बन जाता था। क्यों बनता है? क्योंकि हम फॉर्मूलाज के जरिए बस ग्यारहवीं बारहवीं कर रहे हैं और जब इंजीनियरिंग जा रहे हैं तो वही हैबिट लेकर हम इंजीनियर बनने की कोशिश कर रहे हैं। बट एक क्रिएशन करने के लिए, कुछ इनोवेशन करने के लिए हमें एक अच्छा कम्युनिकेटर बनना पड़ेगा। और कम्युनिकेशन किससे? लोगों से नहीं, पूरे यूनिवर्स से, यानी कि अपने नेचर से, अपने सराउंडिंग से हमें ऑब्जर्व करके उससे मैथमेटिकली कम्युनिकेट करना आना चाहिए। जब मेरे पास एक फॉर्मूला आ रहा है, उस फॉर्मूले के जरिए इन परिस्थिति से मुझे बात करनी होगी, ये नहीं कि बस फॉर्मूला आया और मैंने उसको लिख लिया।
मुझे बात करूंगा, जितना मैं बात करूंगा धीरे धीरे वो मेरी हैबिट बन जाएगी और एक दिन ये हैबिट मुझे एक सक्सेसफुल इंसान बनाएगी। और हैबिट बनने में ज्यादा टाइम नहीं लगता है, मात्र 21 दिन लगते हैं। तो 21 दिन observe, communicate mathematically, ask the right question, why it is happening, answers खुद ब खुद आने स्टार्ट होंगे। फर्स्ट 10 डेज शायद आप स्ट्रगल करोगे, लेकिन 11वें दिन से लेकर 21वें दिन तक, अगले 10 दिन तक, आ, सॉरी 11 दिन तक आपका स्ट्रगल कम होना स्टार्ट होगा और 21वें दिन आपकी हैबिट बन जाएगी और JEE का पेपर आपके लिए बहुत आसान बन जाएगा। कारण बताता हूं क्यों, क्योंकि जब आप सही वे में पढ़ोगे, सही वे में ज्ञान लोगे, तो यकीन मानो पढ़ाई बहुत आसान है। इट्स जस्ट कि हम बचपन से लेकर अभी तक रॉन्ग डायरेक्शन में पढ़ते हुए आए हैं, so that becomes a part of our habit. आपको सिर्फ ये हैबिट बदलनी है। हम लोगों को टिप्स एंड ट्रिक्स की आदत लगाई गई है, हम लोगों को मार्क्स ओरिएंटेड पढ़ने के लिए बोला गया है, हम लोगों के लिए मार्क्स ही ऐसी चीज है कि जैसे हमने अमृत पा लिया हो, लेकिन वो अमृत नहीं है भाई, वो विष है। मार्क्स लाओ, एग्जाम्स दो, लेकिन उनको अपने सपने के साथ जोड़ के दो। आप मार्क्स को लाना चाहते हो, ये गलत नहीं है, लेकिन मार्क्स लाना चाहते हो बिना ज्ञान के, ये बहुत गलत है। ये सबके लिए है। ये बात टीचर्स को भी समझनी होगी कि हमें मार्क्स के लिए नहीं पढ़ाना है, हमको ज्ञान के लिए पढ़ाना है। और ये बात पे कोई दो राय नहीं है कि अगर ज्ञान होगा तो मार्क्स आएंगे, यहां पर मार्क्स नहीं कटने वाले हैं। तो जब मार्क्स चाहिए तो ज्ञान के रास्ते चाहिए, हमें टिप्स एंड ट्रिक्स के रास्ते, फॉर्मूला के रास्ते, इस क्वेश्चन को ऐसे सॉल्व करना है, इस रास्ते नहीं चाहिए। हमको मार्क्स चाहिए कि भाई मुझे बात करनी आती है, मुझे असली ज्ञान है मेरे पास, और मैं उस ज्ञान के जरिए उस परिस्थिति से बात करूंगा और उस प्रश्न को हल करूंगा। अगर नहीं कर पाया तो इसका मतलब ये नहीं है कि मैं, अ, मैं अज्ञानी इंसान हूं, इसका मतलब ये है कि मैं इस परिस्थिति को अभी पूरा ऑब्जर्व नहीं किया है, थोड़ा सा और ऑब्जर्व करता हूं, क्या पता कुछ हिस्सा मैं देखना छूट गया है, उस चीज को ऑब्जर्व करके वापस उस परिस्थिति पे आऊंगा और उस प्रश्न को सॉल्व करूंगा और वो बहुत आसानी से हो जाएगा। जब न्यूट, अ, पूरे दुनिया के laws, Newton, Einstein, Leibniz, Bernoulli, Archimedes, इन लोगों ने नेचर को देखकर ही निकाले हैं, तो हम यहां पर इन फॉर्मूलाज के जरिए क्या अचीव कर रहे हैं? मार्क्स। लेकिन उस मार्क्स के जरिए हम अपनी लाइफ में वो क्रिएटर, वो इनोवेटर वाली जिंदगी अचीव नहीं कर रहे हैं, जो जिंदगी एक्चुअली में हर कोई जीना चाहता है। हर कोई चाहता है कि वो कुछ बड़ा करे ताकि उसका नाम हो, लेकिन वो लाइफ जीने के लिए हमें उसी दिशा में आगे बढ़ना पड़ेगा, राइट एजुकेशन लेना पड़ेगा। ये हमारी प्रायोरिटी होनी चाहिए। यार एक रेस में दौड़ के आप भीड़ के अंदर ही तो खड़े हो ना, भीड़ से जब तक अलग नहीं बनोगे तब तक आप वो रेस के विनर हो ही नहीं। और कंपटीशन इज फॉर लूजर्स, क्योंकि जहां ज्यादा आबादी वहां ज्यादा कंपटीशन, विनर्स के लिए कोई कंपटीशन नहीं होता है। एप्लीकेशन के अंदर मैंने एक पीडीएफ डाल रखी है यू कैन विन नाम से, आ, फ्री स्टडी मटेरियल वाले सेक्शन के अंदर, तो वहां पर आपको एक बुक मिलेगी यू कैन विन। प्लीज उसको हर रोज उसके एक या दो पन्ने रीड करो, आपका दिन का मोटिवेशन का डोज वहीं से मिल जाएगा। और यकीन मानो वो बुक बहुत अच्छी है, हो सके तो आप अपने नियर बाई स्टोर से उसके फिजिकल कॉपी जरूर लेना। वो बुक मैंने पढ़ी, मैं बहुत इंस्पायर हुआ उस बुक से, मेरी personal one of the favourite books हैं। ऐसी बहुत सी बुक्स हैं, लेकिन हमें साइंस पढ़ना है, हमें सिर्फ एक मोटिवेशन लेना है। You can win से शुरुआत करो। अब उसके बाद आपका जो मेन गोल होगा, जो मेन एम होगा, मेहनत करना इंपॉर्टेंट है, लेकिन उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट ये है सही डायरेक्शन में मेहनत करना। अगर मैं चाँद पे जाना चाहता हूँ तो मुझे अपनी मेहनत रॉकेट साइंस पर लगानी होगी, ठीक है। मैं अगर, आ, मैं अगर चाँद पे जाना चाहता हूँ और मैं रॉकेट बनाने की मेहनत ना करने की बजाय रोज यहाँ पर मेहनत करूँ, मान लो कोई भी दूसरा काम ले लो कि मैं लकड़ियाँ काट के आ रहा हूँ, लकड़ियों को बेच रहा हूँ, उससे मैं अपनी अर्निंग कर रहा हूँ, खूब अच्छा बिजनेस चल रहा है मेरा, खूब पैसे आ रहे हैं मेरे पास, लेकिन यहाँ पर भी मैंने मेहनत करी, लकड़ियाँ काटने में भी मेहनत करी, लेकिन वो मेहनत मुझे चाँद पे नहीं ले जा सकती है। चाँद पे जाने की डायरेक्शन में मेहनत करूँगा तभी मैं चाँद पे जा पाऊँगा। तो पढ़ाई में मेहनत हर कोई कर रहा है, इसमें कोई डाउट नहीं है, लेकिन जब मेहनत कर ही रहे हो तो सही डायरेक्शन में करो। यकीन मानो मुश्किल नहीं है इंडिया में ये चीज अचीव करना कि हमारे देश में अगर सारे बच्चे सही डायरेक्शन में पढ़ना स्टार्ट कर देंगे तो यकीन मानो कट ऑफ 80 मार्क्स की ना आने की बजाय शायद ऐसा भी हो सकता है कि 300 में से कट ऑफ 250 नंबर आना स्टार्ट हो जाए। It's just कि हम सब लोग बस एक कल्चर फॉलो कर रहे हैं, पढ़ना है पढ़ना है पढ़ना है पढ़ना है पढ़ना है, लेकिन क्यों पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, किस तरह पढ़ना है, ये पढ़ाई हमको मोटिवेशन देने की बजाय डीमोटिवेट कर रही है। तो ऐसी पढ़ाई हम क्यों करें? पढ़ाई करना है हमें, पढ़ाई एक अभिन्न पार्ट है हमारी लाइफ का, लेकिन पढ़ाई करना है हमें जिंदगी में आगे बढ़ने के लिए। पढ़ाई करते हैं जैसे हम खाना खाते हैं अपनी सेहत बनाने के लिए, जिम जाते हैं अपनी बॉडी को डेवलप करने के लिए, उसी तरह हमें पढ़ाई करनी है अपने भविष्य को बनाने के लिए। और अगर हमें अपना भविष्य बनाना है तो जिम में जाके गलत, अ, वर्कआउट करने से बॉडी खराब होती है, उसी तरीके से गलत दिशा में पढ़ाई करने से हमको कुछ हासिल नहीं होगा। सही दिशा में पढ़ना है। और समय सबसे कीमती चीज, जो इस दुनिया में सबसे कीमती चीज है, क्योंकि इसको आप खरीद भी नहीं सकते। इस दुनिया का सबसे अमीर आदमी भी एक ही चीज है जो नहीं खरीद सकता है, वो है समय। समय सबसे इंपॉर्टेंट है और सही समय पे सही दिशा में आगे बढ़ोगे तो यकीन मानो सक्सेसफुल बनोगे। कामयाब इंसान गिने जा सकते हैं, इतने कम हैं। इन लोगों ने सही दिशा में काम किया है और इसकी वजह से ही ये सक्सेसफुल बने हैं। नाकामयाब इंसान भीड़ को फॉलो करता गया है, हमको भीड़ फॉलो नहीं करनी है, ये बात हमेशा ध्यान रखनी है। सॉरी लंबा हो जाती है बात, क्योंकि मैं हमेशा ये फील करता हूँ अपने, अ, स-, सराउंडिंग में जब देखता हूँ, बच्चों की हालत को देखता हूँ, वही स्कूल कल्चर, वही coaching culture, tips and tricks की दुनिया, फार्मूला फार्मूला फार्मूला, पढ़ाई के नाम पे बच्चे ने पूरी मेहनत करी, उसने अपनी पूरी ईमानदारी दिखाई, हम टीचर्स असफल हो गए उसको सही दिशा दिखाने में। वो सही दिशा बहुत इंपॉर्टेंट है। सही दिशा आप देखो और उस राह पे चलना स्टार्ट करो। 21 दिन अपने आप को ट्रेन करो। Right way of education observation ही है। चाहे आप साइंस के बारे में नहीं बोल रहा हूं, क्रिकेटर भी बनना है ना आपको, फुटबॉलर भी बनना है ना, एक्टर भी बनना है ना, observation is the key. Asking the right question why, that is the second key. Communicating mathematically, that is your third key. ये तीन चीजें आपको लाइफ में कहाँ से कहाँ पहुँचा देंगी, जो आप शायद आपने सोचा भी नहीं होगा अपने बारे में, लेकिन 21 दिन अगर आप इस चीज को अपनी हैबिट में ले आते हो ना, आपकी सोच का दायरा भी बढ़ेगा। जहाँ आप अभी एक एडमिशन और दूसरी तरफ एक जॉब, एक प्लेसमेंट के बारे में सोच रहे होगे, आपका दायरा बदल जाएगा। अब आप इनोवेशन के बारे में सोचोगे, एंटरप्रेन्योरशिप के बारे में सोचोगे, बिजनेसेस के बारे में सोचोगे, लाइफ में रिस्क लेने के बारे में सोचोगे। और सबसे बड़ी बात, आपको वो चैलेंजेस के टाइम पे जो आपका डाउन टाइम आएगा, कहने का मतलब एक एग्जांपल के फॉर्म में लेता हूं कि आपने अपने लिए एक चैलेंज उठाया कि मैं एक बिलियन डॉलर बिजनेस खड़ा करूंगा इस फील्ड में, रोबोटिक्स की फील्ड में एक बिजनेस खड़ा करूंगा, because my idea is great but I don't have money. जब तक आपके पास पैसा नहीं है उस बिजनेस को प्रॉपरली रन करने के लिए, लेकिन उस पैसे को अर्न करने के लिए जब आप अपने प्रोटोटाइप पे वर्क करोगे, उस प्रोटोटाइप को दुनिया को शोकेस करोगे, बिना मनी के जब आप उसको अरेंज करोगे, अपने लिए एक, एक टफेस्ट लाइफ चुनोगे, उस टफेस्ट लाइफ में जो चैलेंज होगा ना, वो आपको पता है क्या देगा? सुकून देगा। वो सुकून आपके लिए, वो मेहनत हमारे लिए जस्टिफाइड मेहनत है, और वो मेहनत हमको कामयाब इंसान बनाएगी, और वो मेहनत ना आपको एक हैप्पीनेस देगी। एक है, दो तरह की मेहनत होती है। जो मेहनत मैं अपने लिए कर रहा हूं वो मेहनत सुकून देती है, लेकिन जो मेहनत मैं उसके लिए कर रहा हूं ना कि यार मुझे एक जॉब मिल गई है, मैं एक काम कर रहा हूं बैठ के, अब मैं बोर हो चुका हूं ये काम कर करके, और मुझे ये भी पता है कि अगले चालीस साल मुझे जिंदगी में यही काम करना है, ज्यादा से ज्यादा मेरी पोस्ट बढ़ जाएगी लेकिन काम यही रहने वाला है। एक काम करके इंसान कुछ दिनों में बोर हो जाता है, लेकिन आपको पता है कि अगले चालीस साल आपको यही काम करना है, तब आपका ही काम आप मजबूरी में कर रहे हो क्योंकि आपके ई एम आईज हैं, आपके लोन्स हैं, आपको अपना घर चलाना है, आपको अपने बच्चे पालने हैं, तब वो काम बोझ लगेगा और आप एकदम स्ट्रेस्ड होना स्टार्ट कर दोगे और उसी लाइफ को काटना स्टार्ट कर दोगे। और यहां पर आपकी वो मेहनत, आपकी वो लगन आपको बोझ लगेगी और यहां पर आपको सुकून नहीं मिलेगा। लेकिन अपने आप को एक अचीवर बनाते वक्त जो आपकी लाइफ में वो डाउनफॉल आएगा, सक्सेस डायरेक्ट नहीं मिलती है, सक्सेस ऐसे मिलती है। आप अभी इस पोजीशन पे हो, जब आपने कोई सपना देखा तो आप इस पोजीशन पर आओगे, यहां पर सबसे ज्यादा इंसान डिमोटिवेट होता है क्योंकि आप जहां थे उससे भी नीचे आ गए, लेकिन यहां के बाद आपका कर्व ऊपर भागता है सक्सेस का। लेकिन बिना सपनों के इंसान की लाइफ ऐसी ही होती है, बस इस तरह से चलती है। नो अचीवमेंट्स, नो अचीवमेंट, जिंदगी कट गई। सत्तर साल की जिंदगी है, अस्सी साल की जिंदगी है, हम क्या हैं? बंच ऑफ एटम्स ही तो हैं जो कुछ परिस्थितियों में इस तरह से जुड़ गए कि एक, एक जीव बन गए, एक ह्यूमन बीइंग बन गए, जिसके पास अंदर बॉडी में मौजूद ब्लड और, अ, न्यूरॉन्स की वजह से एक पावर आ गई है कम्युनिकेट करने की और बात करने के लिए एक भाषा आ गई है जिसके जरिए हम चीजों को कैलकुलेट कर पा रहे हैं। बेसिकली हम लोग नेचर के बनाए हुए रोबोट्स ही तो हैं, नेचुरली बने हुए रोबोट्स ही तो हैं। अब जब हमें ये अपॉर्चुनिटी मिली है तो ये शरीर की, अ, जो है जिसको सत्तर अस्सी साल बाद वापस से धूल बन जाना है, इसको एक एड्रेनलिन से भरी हुई लाइफ दो ना, इसको एक एडवेंचर से भरी हुई लाइफ दो ना, इसको लाइफ में एंजॉय करने दो ना, इसको चैलेंजेस में भी सुकून पाने दो ना। इस चीज के लिए अपने आप को पढ़ाई करवाओ। अगेन लेक्चर में लंबी बात हो गई, लेकिन ये बात सत्य है, इसको जरूर फील करना। एक्चुअली में लेक्चर भी छोटा है, हो जाएगा, लेकिन इन बातों से वीडियो लेंथ लंबी होती है मैं मानता हूं, लेकिन ये दिल से निकली हुई बातें हैं जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूं। चलो तो अब बढ़ते हैं आपके आगे के पार्ट पे।
कहाँ थे हम? हाँ, तो हमने देखा कि यार यहाँ पर टेंजेंशियल डायरेक्शन में जो फोर्स लग रहा है वो आपका ये रहा, और आपका सेंटर की तरफ जो फोर्स लग रहा है वो आपका ये है, और यहाँ पर टेंशन आपका वेरी करेगा, टाइम के साथ वेरी करेगा, टाइम के साथ कह रहा हूँ सॉरी, जैसे टाइम के साथ भी करेगा, और जैसे जैसे वेलोसिटी बढ़ेगी टेंशन आपका बढ़ेगा। और इसके इंजीनियरिंग में भी काफी ज्यादा यूज है। इंजीनियरिंग में क्या, हर लाइफ में, हर लाइफ के हर पार्ट में इसका यूज है। इवन सोचो हमारी धरती ही तो है, लेयर बाई लेयर इसको सोच के देखो, ठीक है। अगर धरती की रोटेशन अचानक से बढ़ जाए, रोटेशन बढ़ जाए तो आपको क्या होगा, जो ये अर्थ क्रस्ट है आपकी, ये बाहर की तरफ एक्सपैंड होनी स्टार्ट हो जाएगी, अर्थ क्रस्ट एक्सपैंड होनी स्टार्ट हो जाएगी। ऐसा वैसे नेचुरली तो होगा नहीं, इमेजिनेशन में करके देखो, और जरूरत से ज्यादा बढ़ा दिया जाए तो धरती फट के बाहर निकल जाएगी और गोल गोल घूमते हुए हमारी धरती वो बन जाएगी, क्या बोलते हैं, मीटियोराइट्स के फॉर्म में आ जाएगी और फिर सन के चक्कर लगाती रहेगी। या सन के अराउंड ही अगर हम तेज घूमना स्टार्ट कर दें तो हमारा ऑर्बिट बड़ा हो जाएगा, ठीक है। क्यों होगा, थोड़ी देर में हम centrifugal force को भी समझने वाले हैं नॉन इनर्शियल फ्रेम के अंदर, आपको अपने आप ये चीजें क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। क्यों होगा उसका आइडिया तो आप इसी से लगा सकते हो। ये देखो टेंशन बढ़ रहा है और ये टूट गया, तो ये कहां जा रहा है, बाहर की तरफ जा रहा है, ठीक है। तो इसको भी हमें अभी फील करना है। चलो तो अब लेते हैं, हम लोगों ने देखा कि भाई dynamics को हमें किस तरह से ऑब्जर्व करना है, बात करना है, और ये काम करना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन वाली बात ही है यहां पर, जिस दिशा में फोर्स उसी दिशा में एक्सीलरेशन। और यहां पर हमारे को पता है कि भाई रेडियल डायरेक्शन में क्या एक्सीलरेशन होता है, टेंजेंशियल डायरेक्शन में क्या एक्सीलरेशन होता है। तो net force equals mass times acceleration, tangential direction में net force equals mass times acceleration, काम खत्म। सिंपल dynamics है, परिस्थितियां आने दो, बात कर लेंगे न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन के जरिए, हमारा काम हो जाएगा, ठीक है। चलो अब हम चलते हैं, पत्थर को लेते हैं जो हमने बांधा था, वर्टिकली उसको घुमाते हैं, ठीक है, वर्टिकली उसको घुमाते हैं। तो ये बना मेरा सर्कुलर पाथ, ठीक है, वर्टिकल डायरेक्शन में, और यहां पर ये रही मेरी रोप और ये रही मेरी बॉल। अब मैं बनाता हूं इसका फ्री बॉडी डायग्राम। तो अब अगर मैं फ्री बॉडी डायग्राम को देखूं, मार्कर कहां गिर गया, हाँ ये रहा, ठीक है। फ्री बॉडी डायग्राम देखूं तो भाई मेरा mg नीचे लगेगा, टेंशन मेरा ऊपर लगेगा, ठीक है। जब ये बॉल यहां पहुंच गई, ठीक है, तो mg अब देखो अभी भी mg नीचे है, ठीक है, टेंशन उसके परपेंडिकुलर है। और ध्यान से देखना यहां पर, इस वक्त mg आपका, इस वक्त आप अगर mg को देखोगे तो वो नीचे तो है, लेकिन ये वर्टिकल सर्कल है, तो इस वक्त mg आपका टेंजेंशियल डायरेक्शन में लग रहा है, आरटी वाले डायरेक्शन में ना, माइनस आरटी वाले डायरेक्शन में, क्योंकि आरटी वाली डायरेक्शन क्या होती है, जहां आपका रेडियस है उसी डायरेक्शन में आगे बढ़ो, प्लस 90 डिग्री जाओ, प्लस 90 डिग्री जाओ, वो आपका आरटी वाला डायरेक्शन है। और अगर माइनस 90 डिग्री आओगे आप तो वो बन जाएगा आपका माइनस आरटी कैप। ये हम लोगों ने एज अ स्टैंडर्ड डिफाइन कर दिया था, ताकि भाई अगर हमें ये दिखेगा तो ये वाली डायरेक्शन, माइनस आरटी दिखेगा तो ये वाली डायरेक्शन। सिमिलरली जैसे ये मेरा आर, आर कैप है तो इसके ऑपोजिट वाला माइनस आर कैप है, एज सिंपल एज that. ये माइनस क्या बता रहा है, डायरेक्शन बता रहा है, क्योंकि प्लस माइनस क्या होते हैं, डायरेक्शन। शुरुआत हमने इसी से करी थी, ठीक है। चलो तो अब देखो, तो भाई इस वक्त एमजी आपका यहाँ है, अब इस पोजीशन पर ले आते हैं, तो यहां पर अगर मैं देखूं तो एमजी कहाँ है मेरा, नीचे है, और टेंशन कहाँ है मेरा, वो भी नीचे है। तो अब आप खुद ही समझ सकते हो कि net force towards the centre देखो वेरी कर रहा है, टाइम के साथ वेरी कर रहा है। यहां पर आ जाते हैं तो अब एमजी मेरा यहां पर है, और टेंशन मेरा यहाँ पर है, परपेंडिकुलर डायरेक्शन। तो अब यहाँ पर एक चीज तो क्लियर है, एक चीज तो क्लियर है, एक, एक किसी एंगल पर ले लेता हूँ, किसी एंगल पर, और एंगल को मेजर करने के लिए मुझे एक अपना फ्रेम ऑफ रेफरेंस चाहिए, तो मैं इस एक्सिस से एंगल मेजर करना स्टार्ट करता हूँ। तो मैंने ये एंगल ले लिया थीटा, ठीक है। अब फ्री बॉडी डायग्राम बनाते हैं इस पॉइंट पर, तो वो फ्री बॉडी डायग्राम अगर मैं देखूँ तो यहाँ पर आता है एमजी, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, मैं रेडियल डायरेक्शन और टेंजेंशियल डायरेक्शन में एक छोटा सा फ्रेम बना लेता हूँ ताकि मैं अपनी कैलकुलेशन को इजी कर सकूँ। If this angle is theta तो ये एंगल थीटा हो जाएगा, तो रेडियल डायरेक्शन में फोर्स क्या हो जाएगा, M G cos theta. Tangential direction में क्या हो जाएगा, एम जी साइन थीटा, ठीक है। अब क्योंकि मैंने कंपोनेंट्स लगा दिए हैं तो मैं एम जी को यहाँ से गायब कर देता हूँ, ठीक है, क्योंकि ये दोनों मिलके क्या प्रोड्यूस कर रहे हैं, एम जी डाउनवर्ड डायरेक्शन में, और इस डायरेक्शन में है मेरे पास टेंशन, ठीक है। अब देखो, अब यहाँ पर net force towards the centre, net force towards the centre is mass times acceleration. तो भाई सेंटर वाली डायरेक्शन में देखो, ये वाली डायरेक्शन में देखो कौन सा फोर्स है, एक टेंशन है और एक एमजी कॉस थीटा है। न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन से ही अगर मैं बात करूँ तो T minus mg cos theta is equal to, this is my net force towards the centre. भाई टी उधर है लेकिन एमजी कॉस थीटा बाहर की तरफ है, तो टी में से वो माइनस हो जाएगा, जितना ये खींच रहा है अंदर की तरफ उतना ये बाहर की तरफ ढकेल रहा है। तो अगर 5 न्यूटन से अंदर खींचा जा रहा है, 3 न्यूटन से बाहर खींचा जा रहा है, तो ओवरऑल 2 न्यूटन से अंदर खींचा जा रहा है। तो ये हो गया मेरा net force is equal to mass times towards the centre लिखा है, तो भाई यहाँ पर मैग्नीट्यूड कितना है towards the centre, omega square R, omega square R या फिर M V square by R. लो भाई इक्वेशन रेडी। आगे का काम क्वेश्चंस के अंदर आएगा तो क्या करना है, सिंप्लीफाई करना है, और क्या करना है। और फिर अगली चीज आती है net force towards, uh, in tangential direction, ठीक है। अब एम जी साइन थीटा को देखो तो भाई आर टी मेरा टेंजेंशियल डायरेक्शन कहाँ है, ये है, ये कौन सी डायरेक्शन में है, ये है आपके माइनस आर टी कैप वाले डायरेक्शन में है। तो भाई टेंजेंशियल डायरेक्शन में मेरा नेट फोर्स कितना है, ठीक है, उस डायरेक्शन में कितना है, भाई इधर एम जी साइन थीटा है तो उधर कितना होगा, minus M G sine theta, as simple as that. तो यहाँ पे मैं लिखूँगा minus M G sine theta is equal to mass times tangential direction में एक्सीलरेशन क्या होता है, आर अल्फा के बराबर होता है, mass multiply acceleration M R alpha. अब इस माइनस को यहाँ ले जाओ, ठीक है, तो उस माइनस को यहाँ ले जाते हैं, तो M R alpha is equal to minus M R alpha is equal to M G sine theta, एक ही बात हुई देखो, ठीक है। तो अब यहाँ पर, यहाँ पर बारी आती है, सिर्फ ये इक्वेशंस आ गई, काम खत्म हुआ नहीं, इस परिस्थिति से हमें बात करनी है जो कि हम लोग अब करेंगे। तो हमें ये चीज पता है कि हमने यहाँ पर क्लियरली देखा कि यार जो मेरा एक्सीलरेशन है, अब भाई यहाँ पर वो साइन थीटा पर डिपेंड कर रहा है, लेकिन जैसे जैसे ये मेरी बॉल आगे बढ़ती जाएगी मेरा थीटा वेरी करता जाएगा। आप देख ही सकते हो, आप देख ही सकते हो थीटा मेरा चेंज हो रहा है, क्योंकि थीटा तो आप एक फिक्स लाइन से ही चेक, चेक करोगे, पहले ये है, फिर ये है, फिर ये हो गया, फिर ये हो गया, फिर ये हुआ, फिर ये आगे बढ़ गया, यानी कि थीटा वेरी कर रहा है। It means, it means मेरा जो ये एक्सीलरेशन है, चलो आप एंगुलर एक्सीलरेशन को ही देख लो या फिर इसको टेंजेंशियल ए टी ले लो, minus A T is equal to G sine theta. तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यह है कि मेरा एक्सीलरेशन भी यहाँ पर कांस्टेंट नहीं है, और अगर एक्सीलरेशन कांस्टेंट नहीं है यानी कि वो हर पॉइंट पर चेंज हो रहा है। और देखो हमने जो फॉर्मूले बनाए थे V is equal, V is equal to U plus A T, S is equal to U T plus half A T square, V square is equal to U square plus two A S. और जो CIRCULAR MOTION के लिए थे कि, आ, omega, omega is equal to omega naught plus alpha T, uh, theta is equal to omega naught T plus half alpha T square, omega square is equal to omega naught square plus two alpha theta. ये फॉर्मूलाज वर्क करते हैं कांस्टेंट एक्सीलरेशन के लिए, बट यहां पर एक्सीलरेशन आपका क्लियरली दिख रहा है कि वो वेरिएबल है, ठीक है, वो आपका यहां पर वेरिएबल है। तो यहां पर आप क्योंकि एक्सीलरेशन वेरिएबल है, आप उन फॉर्मूलाज का यूज मत करना क्योंकि वो फॉर्मूला कांस्टेंट के लिए है। तो आप यहां क्या यूज कर सकते हो, सिंपल सा लॉजिक, हर पॉइंट पर देखो ये पॉइंट है, जस्ट अगला पॉइंट जो होगा वहां पर जाते ही थीटा की वैल्यू चेंज, because एक पॉइंट ऐड हो गया, माइनर ही सही चेंज तो हुआ, क्योंकि हम यहां पर ऐसा नहीं बोलते बहुत छोटा सा चेंज हुआ है तो वो उसके बराबर है, ये लाइन ही गलत है, ठीक है। एक पॉइंट भी चेंज हुआ मतलब चेंज हो गया, और क्योंकि वो चेंज हो गया तो इसकी वैल्यू में बदलाव आएगा, जिस वजह से हम यहां पर अब कैलकुलस का ही यूज कर पाएंगे। जब भी आप ये सुनोगे ना कि चीजें हर पॉइंट पर बदल रही हैं तो आपको वहां पर कैलकुलस यूज करना है, और कैलकुलस कैसे यूज करना है वो चीज हम लोग देख ही चुके हैं। थोड़े टाइम में हम लोग डिफरेंशियल इक्वेशन भी देखेंगे, हालांकि ये वाले क्वेश्चंस आपके सिलेबस में नहीं आते हैं वेरिएबल एक्सीलरेशन के लिए, बट स्टिल जैसे ही हम लोग डिफरेंशियल इक्वेशंस को पढ़ लेंगे ये सारी चीजें करना हमारे लिए बच्चों का खेल होगा। Two plus two equal to four, जितना ब-, ये बताने में मुझे टफनेस लगी है उतनी ही टफनेस इनको सॉल्व करने में आएगी। हालांकि हम लोग लिमिट, डेरिवेटिव और इंटीग्रेशन का मतलब जानते हैं, यहां बस उन्हीं का इस्तेमाल करना है, ठीक है। चलो अब बढ़ते हैं इसकी तरफ। तो यहां पर भी दिख रहा है मुझे कि भाई मेरा T minus M G cos theta M V square by R के बराबर है। इसका मतलब अगर मैं टेंशन को देखूं, अगर मैं यहां पर टेंशन की तरफ ध्यान दूं तो टेंशन को मैं कहां लिखूं, ठीक है, यहां लिखता हूं T is equal to इस minus M G cos theta को यहां ले आता हूं, M V square by R plus M G cos theta, M G cos theta. और अब देखो आपके पास टेंजेंशियल एक्सीलरेशन है तो क्या वेलोसिटी कांस्टेंट रहेगी? नहीं रहेगी, वेलोसिटी भी वेरी करेगी, यानी कि ये भी वेरी करेगा, और एंगल तो वेरी कर ही रहा है, तो यानी कि टेंशन आपका इन दोनों पर वेरी कर रहा है। तो अब यहां पर एक चीज और, भाई मैथमेटिकली बात कर रहे हो तो मैथमेटिक्स को क्यों भूले हम लोग, उस चीज को भी देखें। तो यहां पर हम लोग किताबों में मैथ्स में क्या पढ़ते हैं, रिलेशन फंक्शन, उसका मतलब क्या होता है, y is a function of x। इसका मतलब क्या है, ये रिप्रेजेंट करने का तरीका है, लेकिन ये क्या बता रहा है कि y और x के बीच में कोई रिलेशन है। मान लो इक्वेशन ले लो y is equal to x square upon में sin x, तो यहां पर यह पता चला कि x का जब इनपुट दूंगा तो इस रिलेशन के अकॉर्डिंग y का आउटपुट आएगा। तो यहां पर t velocity पर भी डिपेंडेंट है और एंगल पर भी डिपेंडेंट है, बाकी चीजें तो कांस्टेंट है, mg और mr तो कांस्टेंट है। तो यहां पर हम लिखेंगे tension is a function of velocity comma radius, as simple as that. तो ये आपका रिलेशन क्या आया यहां पर, m v square by r plus m g cos theta. तो मैथ में हम ये चैप्टर क्यों पढ़ते हैं, क्यों ये रिप्रेजेंटेशन करते हैं, उसका रीजन हमें पता चल गया। अब आप लोग आगे चल के खुद से सोचो, आगे का बेस भी हमारा इसी तरह बनेगा कि यार अब इसके अंदर क्या और हो सकता है। जितना बात करोगे उतना ज्ञान देगा आपको। हो यह सकता है कि हम बॉल को इस तरह घुमाएं, इस तरह घुमाएं कि वेलोसिटी कांस्टेंट रहे, तो उस केस में अगर मैंने वेलोसिटी कांस्टेंट कर दिया तो उस केस में tension is a function of theta only. लेकिन इस केस के अंदर क्या मैं थीटा को कांस्टेंट कर सकता हूं? नहीं कर सकता हूं, क्योंकि थीटा कांस्टेंट कर दिया तो वो रेस्ट में आ जाएगा। तो यानी कि दूसरा केस पॉसिबल नहीं है। हम लोग क्योंकि आगे चल के पार्शियल डेरिवेटिव पढ़ने वाले हैं, हम लोग को बस ये बोल देते हैं कि भाई ये फंक्शन है, ये इसका वेरिएबल है, और यहाँ आर लिखा है, सॉरी यहाँ थीटा आएगा, ठीक है। हम लोग ये कह देते हैं कि भाई ये इन दोनों का फंक्शन है, तो एक बार इसको कांस्टेंट ले लो, एक बार उसको कांस्टेंट ले लेना, पार्शियल डेरिवेटिव निकल जाएगा। लेकिन देखो इसने मुझे एक सच्चाई दिखाई कि भाई ऐसे भी केसेस हैं जहां पर आप दूसरे चीज को कांस्टेंट ले ही नहीं सकते हो। अगर मैं वर्टिकली उसको घुमा रहा हूं तो मैं कॉस थीटा को कांस्टेंट ले ही नहीं सकता, क्योंकि ये तो वेरी करेगा ही करेगा। हाँ, मैं वेलोसिटी को कांस्टेंट बना सकता हूं। तो ये बात से हम क्या सीखते हैं कि जैसा हम पढ़ रहे हैं, जरूरी नहीं कि दुनिया में हर चीज बस वो पत्थर की लकीर है। हाँ, इसीलिए ऑब्जर्वेशन हमारे लिए सबसे ज्यादा जरूरी है कि यहां पर हम आगे, मैं एक पार्शियल डेरिवेटिव का भी वीडियो बनाऊंगा आप लोगों के लिए सिंपल हार्मोनिक मोशन को पढ़ाने से पहले। आफ्टर आपका ये रोटेशन के बाद जब आपका, आ, फ्लूइड मैकेनिक्स हो जाएगा और आपका मैकेनिक्स ऑफ मटेरियल होगा, तो पार्शियल ऑफ डेरिवेटिव आपका प्री रिक्विसाइट रहेगा, यानी कि एसएचएम पढ़ाने से पहले वो चीज। तो वहां पर मैं आपको ये बोलूंगा कि आप ये दो, दो तीन चीजों से जुड़ा हुआ फंक्शन है, मतलब मल्टी वेरिएबल फंक्शन है, तो यहां पर आप इसको कांस्टेंट ले रहे हो, दूसरे, अ, एक को कांस्टेंट की तरह ट्रीट करोगे, दूसरे को नहीं करोगे, लेकिन उस चीज को हम प्रोसेस ना बना ले। मैंने देखा इंजीनियरिंग के टाइम पर बच्चे कहते हैं यार इसको कांस्टेंट लेके एक रिजल्ट निकाल देंगे और वो रिजल्ट निकल जाएगा, और फिर वो कहेंगे कि यार हम, अ, ये प्रोसेस को समझ नहीं पा रहे हैं क्योंकि रियलिटी में ऐसा कुछ दिखे। जब वो मशीन्स पे वर्क कर रहे होते हैं मैथमेटिकली तो वो कर पा रहे हैं, लेकिन रियलिटी में वो रिजल्ट मिल ही नहीं रहा है। क्यों? क्योंकि वहां पर वो लोग रियलिटी को फॉर्मूले की नजर से देख रहे हैं, जबकि हमें रियलिटी को देखकर फॉर्मूले तक पहुंचना है। ये बात भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो देखा बात करने का फायदा क्या है, ज्ञान बढ़ता है। आउट ऑफ सिलेबस ज्ञान मिल रहा है, लेकिन ज्ञान कोई आउट ऑफ सिलेबस नहीं होता है। ज्ञान एक ऐसी चीज है जो हमें लेनी है, बस कैसे भी करके लो। हर जो चीज हमें पता है वो ज्ञान ही तो है। मुझे मेरे दोस्त का नाम पता है, वो भी तो ज्ञान है, वो भी तो एक डाटाबेस है। सिलेबस, आउट ऑफ सिलेबस, ये सब चीजें फालतू की बातें हैं। ज्ञान लेना है बस, जो मिले लो। और खुद से ज्ञान लेने की हैबिट कैसे बनानी है, जो है आपके पास वही आपको बहुत कुछ बता सकता है, उससे बात करने की आदत डालो, काम आपका खुद ब खुद हो जाएगा, ठीक है। चलो तो भाई यहां पर हम लोगों ने dynamics को समझ लिया है, ठीक है, dynamics को समझ लिया है। अब बारी है centrifugal force को समझने की, ठीक है। तो अब देखते हैं centrifugal force क्या चीज है, ठीक है। centrifugal force, अब एक चीज और, centrifugal force को समझने से पहले, ठीक है, आप लोग दो मिनट के लिए वीडियो को पॉज करो, और क्योंकि हम लोग के दिमाग में भरा गया है ना, मुश्किल टॉपिक है centrifugal force, नया चीज आ रहा है, सब कुछ अपने ब्रेन को रिलैक्स करो, एम्प्टी योर माइंड, मतलब दुनियादारी की जो बातें इस चीज को लेकर की गई हैं उससे अपने दिमाग को मुक्त करो और शांति से आपने सूडो फोर्स का लेक्चर इससे पहले देखा है, ठीक है। सूडो फोर्स क्यों अराइज होता है? सूडो फोर्स इसलिए अराइज होता है, एक्चुअल में वो फोर्स होता नहीं है, बट जब हम नॉन इनर्शियल फ्रेम के अंदर होते हैं तो चीजें बिना फोर्स की वजह से एक्सीलरेट करते हुए हम ऑब्जर्व कर रहे होते हैं। तो उस ऑब्जर्वेशन को, उस ऑब्जर्वेशन की वजह से जो ये गलत एक्सीलरेशन हमें मिल रहा है उसको सही करने के लिए हम एक नकली, एक झूठ-मूठ का एक्सीलरेशन वहां पर लगाते हैं, मास इनटू एक्सीलरेशन, ताकि वो उसकी कैलकुलेशन क्या हो जाए, सही हो जाए, ठीक है। तो अब यहां पर अगर आप CIRCULAR MOTION को ऑब्जर्व कर रहे हो, अभी तक हमने CIRCULAR MOTION को ऑब्जर्व किया किस तरह से, ये सर्कुलर पाथ है, मैं यहां रेस्ट पे खड़ा था, तो मैं रेस्ट पे खड़ा था, मैं पार्टिकल को मूव करता हुआ देख रहा था, ठीक है। तो मैंने, मैं एज अ रेस्ट पे खड़ा हूं, तो मैंने इस चीज को कैसे ऑब्जर्व किया, रेस्ट पे खड़े होके, यानी कि जो मेरा फ्रेम था वो कौन सा था, इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस, ठीक है। अब यहां पर non inertial frame of reference क्या होगा? Non inertial frame of reference को आप ऐसे समझो कि यार आप मान लो एक, अ, बड़े से एक, अ, सिलेंड्रिकल बॉक्स के अंदर हो, ठीक है, बड़े से सिलेंड्रिकल बॉक्स के अंदर हो और आप यहां पर खड़े हो, ठीक है, और यहां पर एक ऑब्जेक्ट पड़ा है और ये जो बॉक्स है ये CIRCULAR MOTION में मूव कर रहा है, ठीक है। तो अब आपको ये बॉडी कैसे नजर आएगी, आप भी इसके साथ रोटेट हो रहे हो, आप भी इसके साथ रोटेट हो रहे हो। तो लेट्स से कि ये जो बॉडी है, ये जो डस्टर है, ठीक है, ये सर्कुलर पाथ में मुझसे दूर जा रहा है, मतलब इसका जो मोशन है वो कुछ इस तरीके से है। मैं यहां पर हूं, टॉप व्यू से देख रहे हैं, ये जो डस्टर है ये इस तरह से घूम रहा है, ठीक है, और मैं भी इसकी रोटेशन के साथ रोटेट कर रहा हूं। तो बेसिकली मुझे ये डस्टर कैसे मूव करता हुआ नजर आएगा, अगर मैं इसके साथ घूम रहा हूं, ठीक है, ये डस्टर दूर जा रहा है, तो मुझे ये कैसे नजर आया, अगर मेरी आंखों के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो मुझे ये डस्टर सिर्फ ऐसे जाता हुआ नजर आया, ठीक है। अब इसका एक्चुअल मोशन तो स्पाइरल है, लेकिन मुझे क्या दिख रहा है, मुझे तो ये स्ट्रेट लाइन पे जाता हुआ दिख रहा है। तो मुझे भाई अपनी दुनिया में अपने फ्रेम ऑफ रेफरेंस पे सही कैलकुलेशन कर ही नहीं पाऊंगा, क्योंकि जब मैं देखूंगा इस पर नेट फोर्सेस क्या-क्या लग रहे हैं तो उस हिसाब से तो इसको स्पाइरल पाथ पे जाना चाहिए, बट ये तो सीधे पाथ पे जाता हुआ नजर आ रहा है, तो मैं कहां गलती कर रहा हूं। तो मुझे सिर्फ ये जानकारी चाहिए, कोई मुझे बताए कि भाई आपके, आपका फ्रेम ऑफ रेफरेंस जो है वो खुद घूम रहा है, यानी कि आप खुद एक्सीलरेट कर रहे हो, और अगर आप एक्सीलरेट कर रहे हो क्योंकि सर्कुलर पाथ पे हो आप, तो आप एक्सीलरेट कर रहे हो, जिसको देख रहे हो वो सर्कुलर पाथ पे है, बाहर एक बंदा रख दो, ठीक है, इस बंदे को ये बॉल सिर्फ पीछे जाती हुई नजर आएगी, लेकिन इस बंदे को ये बॉल ऐसे जाती हुई नजर आएगी, वो मतलब हॉरिजॉन्टली ही है ये, ठीक है, बोर्ड पे बना है ना इसलिए उस बंदे को ये बॉल ऐसे जाती हुई नजर आएगी और दूर जाते हुए, लेकिन आपको कैसे नजर आएगी, आपको सिर्फ इस तरह से जाती हुई नजर आएगी। इसका मतलब ये इसको फोन करके, आपको फोन करके बोलेगा कि भाई आप नॉन इनर्शियल फ्रेम में हो क्योंकि आपका फ्रेम एक्सिलरेट कर रहा है। आप कहोगे यार, अ, मैं तो घूम रहा हूं, तो घूमने के दौरान सेंटर की तरफ एक फोर्स होता है, और अगर आप कांस्टेंट वेलोसिटी, एंगुलर वेलोसिटी से ना घूमते हुए आप टेंजेंशियल, अ, कांस्टेंट एंगुलर एक्सीलरेशन आ गया तो आपके पास एक टेंजेंशियल फोर्स भी होगा। तो आपका काम क्या है, इस नॉन इनर्शियल फ्रेम के अंदर कैलकुलेशन को ठीक करने के लिए हमने सूडो फोर्सेस के अंदर क्या सीखा था, वो ऑब्जर्वेशन क्या थी, वो ऑब्जर्वेशन ये थी कि भाई आपको यहाँ पर जहाँ आपका फ्रेम एक्सिलरेट कर रहा है उसके ऑपोजिट डायरेक्शन में, या फिर जहाँ बॉडी एक्सिलरेट कर रही है उसके ऑपोजिट डायरेक्शन में वही acceleration multiply by its mass आप लगाओ और फिर जो आपके फ्रेम में आपको नजर आ रहा है उसके हिसाब से न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन लगा दो, आपका काम हो गया। आप अब कैलकुलेशन कर पाओगे। तो यहाँ पर अगर मैं यहाँ पर देखूँ कि ये जो, ये जो बॉल थी जिसको जो एक्चुअली में सर्कुलर पाथ पे जा रही थी, बट आप खुद एक सर्कुलर फ्रेम में थे तो आपको सिर्फ ये पीछे जाती हुई नजर आ रही है, यानी कि आपको सिर्फ ये इस तरह से जाती हुई नजर आ रही है। तो अब यहाँ पर आप क्या देखोगे कि भाई यहाँ पर आप बेसिकली क्या देखोगे कि यार यहाँ मैं क्या करता हूँ, मेरा फ्रेम ये जो बॉल है सर्कुलर पाथ की वजह से M V square by R इधर एक्सीलरे, इधर इस पे फोर्स जो लगता है, सॉरी एक्सीलरेशन लगाता हूँ, V square by R acceleration कहाँ है इसका, टेंजेंट, रेडियल डायरेक्शन में है, माफ करना, अभी कांस्टेंट स्पीड से घुमाते हैं पहला केस, ठीक है। सेंटर की तरफ जो एक्सीलरेशन है वो M V square by R है, लेकिन आपके फ्रेम के हिसाब से तो ये स्ट्रेट लाइन जा रहा है, तो आप कहोगे भाई मैं centripetal force क्यों लगाऊँ, मुझे तो दिख ही नहीं रहा है। लेकिन फिर आपको फोन करके बताया गया कि भाई आप भी घूम रहे हो साथ में, यानी कि आप नॉन इनर्शियल फ्रेम में हो, तो आपको समझ आ गया कि यार मैं तो सर्कुलर फ्रेम के अंदर हूँ। तो यहाँ पर आपने क्या किया, जितना एक्सीलरेशन सेंटर की तरफ है उतना ही एक्सीलरेशन आपने बाहर की तरफ लगा दिया और उससे उसका मास मल्टीप्लाई कर दिया, और M V square by R जो बाहर की तरफ एज अ सूडो फोर्स आपने अप्लाई किया है वो क्या बन गया आपके लिए। आप अब इसको सेंटर की तरफ नहीं है, ये सेंटर से बाहर की तरफ है, क्योंकि सेंटर की तरफ से ऑपोजिट डायरेक्शन क्या है, आउटवर्ड डायरेक्शन है, तो इसको सेंट्रीपिटल ना बोल के अब एक नया नाम दिया गया और ये नाम पड़ गया centrifugal force. ये नाम क्या पड़ गया, centrifugal force पड़ गया। और centrifugal force will be equal to mass times acceleration, या फिर यहाँ जो भी नेट फोर्स होगा। अब परिस्थिति देख लेते हैं एक बार इस चीज की, ठीक है। मान लो एक सिलेंडर है, ठीक है, सिलेंडर है इस तरह से बड़ा सिलेंडर है, स्पेसशिप है, इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है, ठीक है, जहाँ पर आपको ये, अ, एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा से रोटेट कर रहा है। यहाँ एक बॉक्स रखा हुआ है, ठीक है, यहाँ एक बॉक्स रखा हुआ है। अब से फॉर एग्जांपल आप इस चीज को, ठीक है, आप इस चीज को दो फ्रेम से देखोगे, दो फ्रेम से। लेट से कि भाई, आ, आप यहाँ पर क्या करते हो, आप यहाँ पर स्टैंड हो, मैं रियलिस्टिक सिचुएशन लाऊँगा, लेकिन आप क्या करते हो, आप थोड़ा सा उठ जाते हो, ऊपर उछल गए, ठीक है, और फिर इसने घूमना स्टार्ट कर दिया कांस्टेंट एंगुलर वेलोसिटी से, ठीक है। तो अब आपका फ्रेम क्या हो गया, नॉन इनर्शियल फ्रेम, क्योंकि अब आप बॉक्स को अपने चारों तरफ घूमता हुआ देख रहे हो। तो कैलकुलेशन करें इस चीज की, तो ये बॉक्स इस तरह से नजर आ रहा है। अब भाई इसको अगर घूमना है तो सेंटर की तरफ एक फोर्स होना चाहिए, तो वो फोर्स कौन सा है, सीधी बात यहाँ पर फ्रिक्शन है। से फॉर एग्जाम्पल फ्रिक्शन नहीं होता, फ्रिक्शन नहीं होता तो क्या होता, अगर मैं इसको ऐसे लेके जा रहा हूँ, इस दिशा में फ्रिक्शन होता ही नहीं तो ये वहीं का वहीं रह जाता, जमीन नीचे से निकल जाती, ये वहीं का वहीं पड़ा रहता। लेकिन ये घूम रहा है किसकी वजह से, फ्रिक्शन की वजह से घूम रहा है। तो सेंटर की तरफ नेट फोर्स क्या है आपके पास, फ्रिक्शन। और फ्रिक्शन अगर अपनी मैक्सिमम वैल्यू तक नहीं है तो भाई फ्रिक्शन ही आपका नेट फोर्स है, and that will be equal to M omega square R और M V square by R. ये लो भाई, सेंटर की तरफ आपका नेट फोर्स आ गया फ्रिक्शन, जो कि किसके बराबर है, mass times acceleration, mass times acceleration, ठीक है, काम खत्म।
अब मान लो ये एक्सिलरेट कर रहा होता, ठीक है, मान लो ये एक्सिलरेट कर रहा होता अल्फा से, एंगुलर एक्सीलरेशन अल्फा होता, तो इस पॉइंट पर आपका टेंजेंशियल एक्सीलरेशन क्या होता, आपसे इसकी दूरी जो है वो स्मॉल आर के बराबर है, दैट इज योर रेडियस, ठीक है। तो भाई यहाँ पर, यहाँ पर आपका जो दूरी है दैट इज आर। अब अगर फ्रिक्शन नहीं होता तो ये आगे टेंजेंशियल डायरेक्शन में भी नहीं जाता, टेंजेंशियल डायरेक्शन में भी नहीं जाता। अब इस डब्बे को ना ऐसे टॉप व्यू से देखना स्टार्ट करो, ठीक है। तो भाई ये यहाँ पर F1 बोल देते हैं, ये F1 इसके बराबर हो गया भाई, इस तरफ जो फ्रिक्शन फोर्स लग रहा है वो, ठीक है। अब आगे की तरफ भाई बॉक्स क्या कर रहा है, ये नीचे का जो फ्लोर है वो बॉक्स को आगे लेके जा रहा है, यानी कि फ्रिक्शन कहाँ है, F2, फ्रिक्शन 2 आपका इस डायरेक्शन में है, जो किसके बराबर होगा, एम आर अल्फा के बराबर होगा। काम खत्म। तो नेट फ्रिक्शन कहाँ होगा आपका, वो यहाँ होगा, दिस का स्क्वायर प्लस दिस का स्क्वायर का अंडर रूट, ठीक है। डायरेक्शन बतानी है, कोई भी एक लाइन चूज कर लो, थीटा एफ टू अपॉन में एफ वन करो, tan inverse F two upon में एफ वन, आपके पास एंगल आ गया, वेक्टर वाला ज्ञान, काम खत्म। तो ये देखो ये आपका नेट फ्रिक्शन है। इसके ऊपर जेई में क्वेश्चन आए हैं, एच सी वर्मा सर के बुक में क्वेश्चन है, रेसनिक हैलिडे में क्वेश्चन है। परिस्थिति से बात ही तो करनी है भाई। सेंटर की तरफ जो फोर्स है वो भी फ्रिक्शन है, टेंजेंशियल डायरेक्शन में जो फोर्स है वो भी फ्रिक्शन है, तो इधर इधर के फ्रिक्शन निकाला और उन दोनों का रिजल्टेंट करके फाइनल फ्रिक्शन हमने निकाल दिया कि भाई नेट फ्रिक्शन मेरा इस डायरेक्शन में लग रहा है, ठीक है। तो F2 हो गया मेरा इसके बराबर, F1 हो गया इसके बराबर। अब चलते हैं, आपको मैं अभी मैंने उछाला था तब आप, अ, क्योंकि अब आप उसके साथ नहीं घूम रहे थे इसलिए आप इनर्शियल फ्रेम में थे। अब आपको मैं जमीन पर वापस ले आता हूं, ठीक है, जमीन पर वापस लाता हूं। पहला केस ओमेगा, पहला केस कांस्टेंट एंगुलर वेलोसिटी, तो उस केस में इसको F1 ही बोलते हैं अभी, उस केस में F2 जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो भाई F2, अब आपको ये बॉक्स कैसा दिख रहा है, रेस्ट में दिख रहा है, रेस्ट में दिख रहा है। कैसे दिख रहा है आपको, रेस्ट में दिख रहा है। तो आपने देखा यार ये बॉक्स है, ये तो रेस्ट में है, लेकिन आपको फोन करके मैंने बताया कि आप नॉन इनर्शियल फ्रेम में हो, ठीक है, और इस बॉक्स पर इधर की तरफ F1 force, friction 1 force लग रहा है। तो अब आप क्या करोगे, आपको पता है कि आप नॉन इनर्शियल फ्रेम के अंदर हो, इधर आपका F1 फोर्स लग रहा है, तो सर्कुलर पाथ पर आपका सेंटर की तरफ एक्सीलरेशन कितना है, सेंटर की तरफ एक्सीलरेशन कितना है, तो आपको पता चला कि भाई मेरा एक्सीलरेशन है वी स्क्वायर बाई आर और ओमेगा स्क्वायर आर। तो मैं अपने फ्रेम में रेस्ट पे दिखाने के लिए कैलकुलेशन को सही कैसे करूँगा, मैं इसके पीछे की तरफ एम ओमेगा स्क्वायर आर और M V square by R force, जो कि एक सूडो फोर्स है, मैंने ऐड कर दिया। अब इस केस में मैं इसको centrifugal force नाम से पुकारूँगा, ठीक है। तो मैंने ऐड कर दिया। अब मैं अपने फ्रेम से, जैसे ही मैंने सूडो फोर्स ऐड कर दिया, अब मैं कैलकुलेशन अपने फ्रेम में जो दिख रहा है उस हिसाब से कर सकता हूं। तो मेरे फ्रेम में मुझे क्या दिख रहा है, मेरे नॉन इनर्शियल फ्रेम के अंदर कैलकुलेशन तब तक नहीं कर सकता जब तक मैंने सूडो फोर्स ऐड नहीं करी। और ये बात हमने कोई रूल नहीं बनाया, नेचर में ऑब्जर्व करके बताया, ठीक है। तो अब मुझे पता है फ्रिक्शन फोर्स है और मैंने ये सूडो फोर्स बाहर लगा दिया। अब मेरी बॉडी किस फॉर्म में दिख रही है, मुझे रेस्ट में दिख रही है, तो यहाँ पर एक्सीलरेशन क्या लूँगा मैं, जीरो लेता हूँ, ठीक है। तो F1 minus M omega square R, ये मेरा नेट फोर्स है और ये वो एक्सीलरेशन है जो मेरे फ्रेम से मुझे नजर आ रहा है जो कि जीरो है। तो भाई यहाँ पर क्या हो जाएगा, मास इंटू जीरो। अब ये जीरो हो गया तो यानी कि ये भी जीरो हो गया, तो F1 is equal to M omega square R, और ये क्या है, इनर्शियल फ्रेम से जो आंसर निकाला था उसी के बराबर है, या फिर और लिख दो M V square by R, same to same आया। हम तो सही आंसर ही निकालना चाहते हैं ना, सही कैलकुलेशन ही करना चाहते हैं। तो नॉन इनर्शियल फ्रेम में सूडो फोर्स का इस्तेमाल किया, काम हो गया। अब भाई सूडो फोर्स कहां लगता है? जहां आपका फ्रेम एक्सीलरेट कर रहा है उसके ऑपोजिट डायरेक्शन में, ठीक है। तो यहां आपका ये जो बॉडी है ये कहां एक्सीलरेट कर रही थी इनर्शियल फ्रेम के हिसाब से? टुवर्ड्स द सेंटर। तो आपने सूडो फोर्स कहां लगाया? आ, आ, मतलब टुवर्ड्स द सेंटर की जगह अवे फ्रॉम द सेंटर, यानी कि रेडियल डायरेक्शन में लगाया और फिर कैलकुलेशन करी जो आपको दिख रहा है उसके हिसाब से, काम हो गया। और देखो सेम रिजल्ट आया। अब चलो भाई यहां पर एक्सीलरेशन दे देते हैं, एंगुलर एक्सीलरेशन अल्फा। तो अब आपको पता चला कि यार मैं आपको सब बता दिया गया है फोन करके कि आप नॉन इनर्शियल फ्रेम में हो, ठीक है। तो इधर की तरफ आपका जो एक्सीलरेशन है वो वी स्क्वायर बाई आर है। तो आपने क्या किया, ये बॉडी है, टॉप व्यू से देख रहे हैं। अब मैं इस डब्बे को ऐसे कर देता हूं, ठीक है, टॉप व्यू से देख रहे हैं। तो आपने कहा कि अच्छा मुझे पता है कि मैं एक्सीलरेट कर रहा हूं और एंगुलर एक्सीलरेशन भी है, तो इधर जो एक्सीलरेशन है आपका एक्चुअली में वो क्या है, वी स्क्वायर बाई आर, और ऊपर की तरफ जो एक्सीलरेशन है that is your R alpha. तो आपने क्या किया, जिस रेडियल डायरेक्शन में जो एक्सीलरेशन था वी स्क्वायर बाई आर और ओमेगा स्क्वायर आर, वो बाहर की तरफ लगाया, मास से मल्टीप्लाई किया, that is your pseudo force, ठीक है। और जो आगे की तरफ एक्सीलरेशन था, आगे की तरफ जो एक्सीलरेशन था उसका भी सूडो फोर्स लगाया, कितना, आर अल्फा एक्सीलरेशन है, मास टाइम्स आर अल्फा। अब ये दोनों बन गए आपके सूडो फोर्स। अब आप दिखाओगे फ्री बॉडी डायग्राम में क्या, जो फोर्सेस उस पर लग रहे हैं, तो आपको पता चला कि भाई यहाँ फ्रिक्शन वन है, यहाँ फ्रिक्शन टू है। अब आपको क्या नजर आ रहा है आपके फ्रेम के हिसाब से कि वो रेस्ट पे है। भाई सीधी बात, ये रहा मार्कर, इस पे फ्रिक्शन आगे भी है इधर भी है, लेकिन मुझे तो ये रेस्ट पे नजर आ रहा है। अगर मैं अपने फ्रेम से देखूं तो मुझे जो नजर आ रहा है उस हिसाब से चलूं मैं तो ये रेस्ट पे है, तो इस डायरेक्शन के फोर्सेस एक दूसरे को बैलेंस करेंगे मेरे फ्रेम के हिसाब से। आफ्टर सूडो फोर्स ही मैं सॉल्व कर सकता हूं। तो F one is equal to M V square by R, जो कि सेम टू सेम है। F two is equal to M R alpha, इधर का फोर्स इधर के फोर्स को बैलेंस करेगा, जो कि मैंने थोड़ी देर पहले यही लिखा था, रब हो गया। तो F two is equal to M R alpha, जो कि इनर्शियल फ्रेम से भी मैंने वही निकाला था। इतना सिंपल है, देखो नेचर से बात करनी है बस और कुछ नहीं। This is that much simple, ये इतना सिंपल है। तो देखो आपको कहानी समझ आ गई होगी। centripetal force का सूडो फोर्स वाला वर्जन जब आप उसको नॉन इनर्शियल फ्रेम से देख रहे हो, आपने उसको बस एक नाम दे दिया है centrifugal force. और इस चीज को लेकर बच्चे कंफ्यूज होते हैं फ्री बॉडी डायग्राम में। कई बार क्या होता है, क्वेश्चन को एग्जांपल में सॉल्व किया गया है नॉन इनर्शियल फ्रेम के हिसाब से, तो एम ओमेगा स्क्वायर आर बाहर लगा दिया या M V square by R बाहर लगा दिया। कई बार उसको इनर्शियल फ्रेम से सॉल्व करके दिखाया गया है तो net force toward the centre को उसके इक्वल रखा गया है। बच्चे इसमें कंफ्यूज होते हैं, तो क्यों कंफ्यूज होना है, ये टोटली डिपेंड करता है आपके फ्रेम ऑफ रेफरेंस पे। इनर्शियल फ्रेम लिया है तो सेंटर की तरफ जितने भी फोर्स हैं नेट फोर्स वो आपका एम ओमेगा स्क्वायर आर या M V square by R के बराबर होगा। अगर आप नॉन इनर्शियल फ्रेम में हो तो पहले M V square by R बाहर लगाओ, और अगर टेंजेंशियल एक्सेलरेशन भी है तो एम आर अल्फा वो माइनस आर टी वाले डायरेक्शन में लगा दो और फिर जो आपको दिख रहा है उसके हिसाब से उसको सॉल्व करो, आपका काम यहाँ पर हो जाएगा। अब इसी के अंदर हम एक और बात ले लेते हैं। मान लो कि ये एक्चुअली में रेस्ट पे ना होकर, ठीक है, अभी कांस्टेंट ओमेगा ले लेते हैं, रेस्ट पे ना होकर यहाँ पर आ, आपको एक ए डैश एक्सीलरेशन से जाता हुआ दिख रहा है, ए डैश एक्सीलरेशन, ठीक है, क्योंकि आपको जो दिख रहा है उसकी वैल्यू है। मान लो बाहर से तो मुझे ये उस डायरेक्शन में मान लो पांच मीटर पर सेकंड स्क्वायर से जाता दिख रहा है, लेकिन आपको दिख रहा है थ्री मीटर पर सेकंड स्क्वायर से जाता हुआ लीनियर डायरेक्शन में, स्ट्रेट डायरेक्शन में। तो यहां पे हम क्या करेंगे, हम यहां पर यही करेंगे जो हमने नेचर में ऑब्जर्व किया था, और वो क्या था, मैं नॉन इनर्शियल फ्रेम से सॉल्व कर रहा हूं भाई। इधर लग रहा है फ्रिक्शन एफ वन, ठीक है, इधर लग रहा है मेरे पास, अब क्योंकि मैं नॉन इनर्शियल फ्रेम से देख रहा हूं तो जो मौजूदा वेलोसिटी है मेरे पास, ठीक है, मौजूदा वेलोसिटी, ध्यान से एक बात को समझना, मेरी मौजूदा वेलोसिटी जो है वो है we square, मतलब v है तो यहां पर एक्सीलरेशन क्या होगा, we square by are. तो यहां पर मैं मास टाइम्स एक्सीलरेशन बाहर लगाऊंगा, मास टाइम्स एक्सीलरेशन बाहर, ये क्या है मेरा सूडो फोर्स। अब मुझे जो एक्सीलरेशन दिख रहा है that is my A dash, वो किसके बराबर है, ए डैश के बराबर है। तो यहां पर मेरे पास आएगा, मेरे फ्रेम ऑफ रेफरेंस के हिसाब से इस एक्सीलरेशन से ये बाहर की तरफ जा रहा है, बस मुझे तो यही दिख रहा है। तो भाई बाहर की डायरेक्शन में, एक्सीलरेशन के डायरेक्शन में कौन सा फोर्स है, ये वाला सूडो फोर्स है, चाहे सूडो हो लेकिन ये फोर्स एक्सीलरेशन के डायरेक्शन में, ये उसके ऑपोजिट साइड में। तो M V square by R minus F one is equal to mass times acceleration, यही तो न्यूटन का नियम है, net force is equal to mass times acceleration, वही हमने किया। लेकिन नॉन इनर्शियल फ्रेम के अंदर ये काम हम तभी कर पाएंगे जब हम सूडो फोर्स लगाएंगे, और सूडो फोर्स लगाना कितना ही मुश्किल काम है, जिधर आपका फ्रेम एक्सीलरेट कर रहा है उसके ऑपोजिट डायरेक्शन में फ्रेम का एक्सीलरेशन मल्टीप्लाई ऑब्जेक्ट का मास आपको लगा देना है, फिर आप न्यूटन लॉज ऑफ मोशन को अपने फ्रेम ऑफ रेफरेंस के हिसाब से सॉल्व कर सकते हो, यानी कि जो आपको दिख रहा है उसके हिसाब से सॉल्व कर सकते हो। और ये बन गया यहां पर मेरा समीकरण, यानी कि इक्वेशन। और अब इसके अंदर भी एक और कैच आता है, सिर्फ यहीं पे नहीं रुकना है, बात करनी है भाई। यहां पर जैसे जैसे मैं अपनी पोजीशन को बदलूंगा मेरा रेडियस वेरी करेगा, मेरा रेडियस वेरी करेगा। तो यहां पर ये जो फॉर्मूला है ये एक पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम के लिए है, यानी कि इंस्टेंट फॉर्मूला है। लेकिन जो यहां पर मेरे जो इक्वेशन मैं देख रहा हूं ये आर के साथ वेरी करेगी। भाई ये अपनी पोजीशन बदल रहा है, अभी जिस आर पे ये घूम रहा था, ठीक है, अब उससे ज्यादा आर पे चला गया है, तो आर की वैल्यू चेंज, यहां पर इस इक्वेशन की वैल्यू चेंज। अगर आप यहां पे फ्रिक्शन की वैल्यू ले लो, ठीक है, फ्रिक्शन की इक्वेशन बना लो, तो F one is equal to M V square by R minus M A dash, ये देखो, तो आपका फ्रिक्शन भी यहां वेरी करेगा। चाहे तो वेलोसिटी की इक्वेशन बना लो, वो आपकी वेरी करेगी। तो यहां पर वेरिएशन है, और जब वेरिएशन आएगा तो आपको यहां पर कैलकुलस लगाना पड़ेगा। ये वाला क्वेश्चन एच सी वर्मा सर के बुक में है और इसको हम क्वेश्चन आंसर में भी देखेंगे। ये क्वेश्चन मैं आपको करवाऊंगा, लेकिन उससे पहले आप एक बार सोचना जरूर इसके बारे में कि हम इसको कैसे कैलकुलस की मदद से करेंगे। मैं आपको क्वेश्चन नंबर बताता हूं, Worked out example H C Verma sir के बुक में क्वेश्चन नंबर 13 इसी के ऊपर, और इसको कैलकुलस से सॉल्व किया गया है, जो कि मुश्किल नहीं है। क्वेश्चन आंसर वाले पार्ट में हम लोग उसको देखेंगे, ठीक है, सॉल्व करना नहीं, ऑब्जर्व करना, मैथमेटिकली बात करना देखेंगे। जो काम आपको करना होगा उन सा-, किसी भी लेक्चर को देखने के बाद आपको एक ही काम करना है, ऑब्जर्व करना है, मैथमेटिकली बात करना है, सही सवाल उठाना है, जिंदगी पलट जाएगी। जहां एक तरफ जिंदगी काटने की सोच रहे थे, वहीं अब दुनिया बदलने की सोचने लगोगे, ह्यूमैनिटी को ट्रांसफॉर्म करने के लिए सोचने लगोगे, ठीक है। दुनिया अपने सर आंखों पे बैठा के रखती है कामयाब इंसान को, तो वही बनो, लाइफ मजेदार होगी, ठीक है। सो यहां पर इस लेक्चर को हम एंड करते हैं। This is your centrifugal force और dynamics of circular motion को हमने यहां पर समझ लिया है। एक्स्ट्रा बातों से लेक्चर लेंथ लंबी हो गई, लेकिन ये जो पार्ट थे आपको बहुत काम आएंगे, ठीक है। सो लेंथ लंबी करने के लिए अंत में माफी चाहूंगा, ठीक है, लेकिन इंपॉर्टेंट पार्ट है, सेल्फ स्टडी करो। बिफोर आप कोई भी नेक्स्ट लेक्चर देखो, सेल्फ स्टडी करो। सेल्फ स्टडी का मतलब नोट्स बनाना नहीं है, सेल्फ स्टडी का मतलब है नेचर से बात करना। जो बातें हमने इस लेक्चर के अंदर करी वो बातें अब आपको खुद करनी है नेचर से। जो समझ आएगा वो लिखो, वही आपके असली नोट्स होते हैं, ठीक है। कॉपी पेस्ट करके कुछ नहीं मिलता है, ठीक है। चलो, तो इस लेक्चर के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर में, जिसमें हम लोग बैंकिंग ऑफ रोड को एक्सप्लोर करेंगे। और हाँ, मैं उस लेक्चर को छोटा रखूंगा, एक्स्ट्रा बातें नहीं करूंगा, ठीक है। जो आपने यहां तक सीख लिया है वो ज्ञान बस चाहिए वहां पर अप्लाई करने के लिए, क्योंकि वो मात्र एक एप्लीकेशन है और कुछ नहीं, ठीक है। सो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर में। Till then take care, bye bye, जय हिंद।